नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, सभी का बहुत बहुत स्वागत है Drona Batch के अंदर। मेरा नाम है तनुज बंसल और आप देख रहे हैं चैप्टर Electromagnetic Induction। Electromagnetic Induction का आज लेक्चर नंबर तीन डिस्कस करने वाले हैं भाई। आज की क्लास में लेक्चर नंबर तीन के अंदर हम ईएमएफ इंड्यूस करने के और तरीकों के बारे में डिस्कस करेंगे। पिछले Lectures के अंदर हमने ईएमएफ इंड्यूस किया फ्लक्स को चेंज करके, मैग्नेट को मूव करके, एरिया को चेंज करके, मैग्नेटिक फील्ड को चेंज करके, एंगल को चेंज करके, बेसिकली फ्लक्स चेंज करने से मतलब था। आज हम ईएमएफ इंड्यूस करने वाले हैं रॉड को मूव करके। कोई एक रॉड होगी हमारे पास, कंडक्टिंग रॉड होगी, उस रॉड को मूव करेंगे और ईएमएफ या इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट करेंगे। Rotational EMF, रॉड को रोटेट करेंगे, उससे भी ईएमएफ जनरेट होगा भाई। रॉड को मूव करने से भी होगा और रॉड को रोटेट करने से भी ईएमएफ जनरेट होगा। तो ये हमारे आज के टॉपिक्स हैं, ठीक है जी। चलो सबसे पहले motional EMF. Motional, इमोशनल नहीं, motional EMF. इमोशनल नहीं होना है भाई, इमोशनल नहीं होना है। क्या लिखा हुआ है? The EMF induced to the motion of a conductor in magnetic field. अगर किसी भी कंडक्टर को, कंडक्टिंग रॉड लगा लो कोई, तो उसको मैग्नेटिक फील्ड के अंदर जब मूव करवाया जाता है तो उसके अंदर ईएमएफ जनरेट होता है, यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होता है। कैसे होता है, आइए बात करते हैं। मान लीजिए हमारे पास क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड है, ये तो भैया हमारी पहचान बन गई है, इतनी बार क्रॉस बना लिया है हमने, ये मैग्नेटिक फील्ड हमारी पहचान बन गई है, ठीक है जी, ये बन गई। उसके बाद इसके अंदर हम रॉड को मूव करवा रहे हैं, इसके अंदर हम रॉड को मूव करवा रहे हैं अभी, ठीक है जी। जब हम रॉड को मूव करवा रहे हैं, इसकी वेलोसिटी v है, ठीक है जी, रॉड को मूव करवा रहे हैं, इसकी वेलोसिटी v है, लेंथ L है, मैग्नेटिक फील्ड B है। B is the magnetic field, V is the velocity, L is the length, ठीक है जी। मैग्नेटिक फील्ड B है, वेलोसिटी v से मूव कर रही है, मोशन बात कर रहे हैं रॉड का, और लेंथ इसकी L है। आप ये देख पा रहे हो कि तीनों आपस में परपेंडिकुलर हैं, ठीक है जी, ये तीनों आपस में परपेंडिकुलर है। वेलोसिटी, मैग्नेटिक फील्ड Z में है अंदर, वेलोसिटी x में है, लेंथ y में है, ठीक है जी। तो ये तीनों आपस में क्या है, परपेंडिकुलर है। B, V and L are perpendicular to each other. B, V, L are perpendicular to each other. कुछ लोग सोच रहे होंगे कि सर अगर परपेंडिकुलर नहीं होंगे तो क्या होगा, वो भी बात करेंगे, लेकिन बेटा पहले परपेंडिकुलर की बात करते हैं। ठीक है जी, ये तीनों आपस में क्या है, परपेंडिकुलर, ठीक, म्यूचुअली परपेंडिकुलर। ओके, तो ये रॉड मैग्नेटिक फील्ड के अंदर मूव कर रही है। अगर ये रॉड मैग्नेटिक फील्ड के अंदर मूव कर रही है तो इस रॉड के इलेक्ट्रॉन्स भी मूव कर रहे होंगे, साथ साथ ही जा रहे होंगे, है ना। इस रॉड के इलेक्ट्रॉन्स भी इसके साथ साथ ही जा रहे होंगे, बिल्कुल जा रहे होंगे सर। अगर ये रॉड जा रही है तो इस रॉड के इलेक्ट्रॉन्स भी इसके साथ साथ ही जा रहे होंगे, कोई दो राय नहीं है इसमें। अच्छा जी, अब उन इलेक्ट्रॉन्स पे क्या फोर्स लगेगा? बिल्कुल लगेगा। देखो मैग्नेटिक फोर्स होता है क्यू वी क्रॉस बी, या फिर ये होता है Q V B sine theta. ठीक, क्यू वी क्रॉस बी या Q V B sine theta. अब यहां पे देखिएगा कि ये वेलोसिटी है, क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड है, थंब। ठीक है जी, वी क्रॉस बी जब हम कर रहे हैं तो इसकी डायरेक्शन ऊपर आ रही है, वी क्रॉस बी जब हम कर रहे हैं तो इसकी डायरेक्शन ऊपर आ रही है भाई। ठीक है जी, वी ऐसे क्रॉस बी ऊपर, लेकिन ये इलेक्ट्रॉन है, ये नेगेटिव चार्ज है, electron is a negative charge. Negative charge पे जो भी वी क्रॉस बी करके डायरेक्शन आती है उसका आपको उल्टा करना पड़ता है, क्योंकि ये नेगेटिव चार्ज है बेटा। ठीक है ना, अगर आप नेगेटिव चार्ज पे बात करोगे तो यहाँ पे माइनस ई लिखा जाएगा, इसीलिए मैं डायरेक्शन उल्टा कर रहा हूं बेटा, मैं इसीलिए डायरेक्शन उल्टी कर रहा हूं। ठीक है ना, तो वी क्रॉस बी से तो ऊपर आ रहा है, लेकिन इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएंगे? नीचे जाएंगे रॉड के अंदर, तो रॉड के अंदर इलेक्ट्रॉन्स नीचे इकट्ठे हो जाएंगे, यानी कि नीचे नेगेटिव चार्ज इकट्ठा हो जाएगा क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स नीचे जाएंगे। इलेक्ट्रॉन्स के नीचे जाने की वजह से ऊपर नेगेटिव चार्ज की कमी हो जाएगी। नेगेटिव चार्ज की कमी को पॉजिटिव कहा जाता है। देखो प्रोटॉन कभी भी मूव नहीं करते, ठीक है ना, प्रोटॉन नहीं मूव करते कंडक्टर में, क्योंकि प्रोटॉन तो फिक्स होते हैं, न्यूक्लियस के अंदर होते हैं, वो नहीं बाहर निकल सकते। ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं जो कि मूव कर पा रहे हैं, ठीक है ना, ध्यान में रखना। इलेक्ट्रॉन्स पे फोर्स जो है वो नीचे लगेगा, ठीक है जी, और उसकी वजह से नीचे नेगेटिव चार्ज इकट्ठा हो जाएगा और ऊपर पॉजिटिव चार्ज इकट्ठा हो जाएगा। तो इलेक्ट्रॉन्स पे जो मैग्नेटिक फोर्स है वो नीचे की तरफ लगेगा। ये मैंने मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन बना दी है, ठीक है जी, ओके।
उसके बाद ये मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन बना दी। अब इसकी वजह से ये पॉजिटिव और नेगेटिव जनरेट हो गए, ठीक है ना। इलेक्ट्रॉन्स नीचे जाना शुरू हो गए, इलेक्ट्रॉन्स जब नीचे जाना शुरू हो गए और ऊपर पॉजिटिव चार्ज यानी कि इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो गई, तो एक इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हुई। आपको पता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन पॉजिटिव से नेगेटिव होती है, ठीक है ना। तो नीचे की तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो गई भैया, पॉजिटिव से नेगेटिव क्या जनरेट हो गई, इलेक्ट्रिक फील्ड। ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, हायर पोटेंशियल लोअर पोटेंशियल, तो हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ क्या जनरेट हो गई, इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो गई भैया। और जैसे ही यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो गई तो इलेक्ट्रिक फील्ड के ऑपोजिट जो है फोर्स लगेगा इलेक्ट्रॉन पे। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स क्या होता है बेटा, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता है चार्ज इनटू इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है ना। इसमें कोई क्रॉस प्रोडक्ट नहीं होता और चार्ज यहां पे नेगेटिव है। इसका मतलब ये हुआ कि इलेक्ट्रॉन पे अब इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स भी लगेगा क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो चुकी है। देखो हुआ क्या है, एक रॉड है बेचारी, रॉड मूव कर रही है मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, रॉड पे मैग्नेटिक फोर्स नीचे लग रहा है, सॉरी इलेक्ट्रॉन्स पे, तो इलेक्ट्रॉन्स नीचे जाना शुरू हो गए और ऊपर इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो गई, नेगेटिव चार्ज की कमी हो गई, तो पॉजिटिव चार्ज आ गया। लेकिन जैसे ही पॉजिटिव नेगेटिव क्रिएट हुए बेटा, इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो गई पॉजिटिव से नेगेटिव, तो इलेक्ट्रिक फील्ड के ऑपोजिट अब इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लगेगा, यानी कि इलेक्ट्रॉन पे जो है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऊपर की तरफ लगेगा। क्या लगेगा, ऊपर की तरफ लगेगा। और फाइनली एक इक्विलिब्रियम अचीव होगा जब ये दोनों फोर्स बराबर हो जाएंगे। उसके बाद और इलेक्ट्रॉन्स नीचे नहीं जाएंगे। मेरी बात ध्यान से सुनना, इलेक्ट्रॉन्स पे मैग्नेटिक फोर्स कहां लग रहा है, नीचे लग रहा है, नीचे लग रहा है। इलेक्ट्रॉन्स कहां जा रहे हैं, नीचे जा रहे हैं। सवाल यह पैदा होता है कि क्या सर सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स नीचे चले जाएंगे, कि सारे के सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स नीचे चले जाएंगे? नहीं भैया, इक्विलिब्रियम आएगा, ठीक है जी, चीजें बैलेंस्ड होंगी, नेचर सभी चीजों को बैलेंस्ड रखती है। तो जैसे ही यहाँ पे पॉजिटिव नेगेटिव क्रिएट हो गया तो इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो गई, उस इलेक्ट्रिक फील्ड के ऑपोजिट इलेक्ट्रॉन पे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगना शुरू हो जाएगा। जब ये दोनों फोर्स बराबर हो जाएंगे उसके बाद एक भी इलेक्ट्रॉन ऊपर नीचे नहीं जाएगा। शुरू में इलेक्ट्रॉन्स नीचे जा रहे हैं, ठीक है ना, क्योंकि मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है, लेकिन जैसे ही मैग्नेटिक फोर्स लगा इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो गई, और जैसे ही इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो गई इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऊपर लग गया। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जब मैग्नेटिक फोर्स को बैलेंस कर देगा तब उसके बाद एक भी इलेक्ट्रॉन का ऊपर नीचे मोशन नहीं होगा। उसे हम कहते हैं कि भाई इक्विलिब्रियम अचीव हो गया, इक्विलिब्रियम अचीव हो गया भाई, ठीक है जी। चलो तो यहां पे हम लिखेंगे एट इक्विलिब्रियम।
इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और मैग्नेटिक फोर्स दोनों बराबर होंगे। इक्विलिब्रियम पे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और मैग्नेटिक फोर्स दोनों बराबर होंगे भैया। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो है वो क्यू ई है, ये होता है Q V B sine theta, Q V B sine theta. Q से क्यू तो कट जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो E is equals to V B sine theta. अब साइन थीटा क्या होगा बेटा? साइन थीटा वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड के बीच का एंगल है। वेलोसिटी एक्स एक्सिस में है, मैग्नेटिक फील्ड अंदर है जेड एक्सिस में, थीटा 90 होगा, ठीक है जी, थीटा 90 होगा। तो हमारे पास जो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू आ गई, that is E is equals to V into B, E is equals to V into B, ये हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू आ गई, ठीक है जी, E is equals to V into B. और अगर वेलोसिटी निकालनी है तो E बाई बी हो जाएगी भाई, वेलोसिटी निकालनी है तो E बाई बी हो जाएगी। कभी कोई आपसे वेलोसिटी की डायमेंशंस भी पूछ सकता है, मतलब सॉरी आपको क्वेश्चन आ जाएगा electric field divided by magnetic field, इसकी डायमेंशन बताओ। तो बेटा पागलों की तरह इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड की डायमेंशन मत निकालने लग जाना, सीधा देखना कि electric field divided by magnetic field velocity होता है। क्या होता है? वेलोसिटी होता है, ठीक है जी। E is equals to V into B, E is equals to V into B, ये हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो गई। क्या जनरेट हो गई? इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो गई भैया, ध्यान से सुनिएगा। तो this is the electric field generated. अब आगे सुनो, ये तो हो गई इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेटेड। अब आगे की बात, इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होने की वजह से पोटेंशियल डिफरेंस अभी जनरेट हुआ है, पॉजिटिव नेगेटिव आए थे, ठीक है ना, पॉजिटिव नेगेटिव आए थे कि नहीं आए थे? तो इलेक्ट्रिक फील्ड का पोटेंशियल डिफरेंस के साथ रिलेशन क्या होता है वो देखना पड़ेगा हमें। इलेक्ट्रिक फील्ड से पोटेंशियल डिफरेंस कैसे निकाला जाए? आपको पता है कि E is equals to minus D V by D R होता है। अगर आप माइनस तो चलो डायरेक्शन की वजह से होता है, अगर आप माइनस को भूल भी जाओ तो E is equals to D V by D R होता है, है ना। इसका मतलब D V is equals to E D R होता है, यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो D V is equals to E D R होता है भाई। तो यहाँ पे जो पोटेंशियल डिफरेंस है उसको हम बोलते हैं इंड्यूस्ड ईएमएफ। यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस को हम बोलते हैं इंड्यूस्ड ईएमएफ, ठीक है जी, जो जनरेट होता है क्योंकि ये रॉड के मोशन की वजह से जनरेट हो रहा है। चैप्टर चल रहा है Electromagnetic Induction, तो इसको बोलेंगे induced EMF due to the motion of the rod. और ये स्मॉल ई से ही लिखा जाएगा, E into D R. D R मतलब डिस्टेंस, डिस्टेंस यानी कि लेंथ। यहाँ पे तो लेंथ कितनी है? एल है, एल है, ठीक है ना। तो इसको लिखेंगे एल, ठीक है ना, कैपिटल ई इंटू एल, और कैपिटल ई कितना है? V B और इंटू एल, तो इंड्यूस्ड EMF बन गया बी वी एल, ठीक है ना। इंड्यूस्ड EMF बन गया B V L, B V L, ठीक है जी। इंड्यूस्ड EMF हमारे पास बी वी एल बन गया भाई। This is the induced EMF when the rod velocity, magnetic field and length are perpendicular to each other. Rod की मैग्नेटिक फील्ड, रॉड की वेलोसिटी और रॉड की लेंथ तीनों आपस में क्या है, परपेंडिकुलर हैं। तो तीनों आपस में परपेंडिकुलर हैं तो रॉड में इंड्यूस्ड EMF जनरेट हो रहा है। This is the induced EMF generated in the rod due to motion, due to motion. इसीलिए इसे क्या कहा जाता है, motional EMF. इमोशनल नहीं, इमोशनल होके फैसला नहीं करना है। कैसा है, motional EMF है भाई, रॉड के मोशन की वजह से प्रोड्यूस हो रहा है। मैं आपको दोबारा बता देता हूं सारी कहानी, कुछ कुछ मेन वर्डिंग्स मैं यहाँ पे लिख भी दूंगा, ठीक है ना। जो कुछ कुछ मेन पॉइंट्स होंगे वो मैं लिख भी दूंगा। मैं आपको सारी कहानी दोबारा बता देता हूँ। रॉड मैग्नेटिक फील्ड के अंदर मूव कर रही है, तो इसके रॉड के इलेक्ट्रॉन्स भी मूव कर रहे हैं। जैसे ही ये रॉड के अंदर इलेक्ट्रॉन्स मूव करेंगे मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, इन पे फोर्स लगेगा। वी क्रॉस बी ऊपर आ रहा है, इलेक्ट्रॉन्स पे फोर्स नीचे लगेगा, जो इलेक्ट्रॉन्स नीचे जाना शुरू हो गए, इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होगी। इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से इलेक्ट्रॉन्स पे ऑपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगेगा, वो ऑपोजिट डायरेक्शन में फोर्स इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होगा। फाइनली एक इक्विलिब्रियम आएगा जिसके बाद और इलेक्ट्रॉन्स ऊपर नीचे नहीं जाएंगे, ठीक है ना। कब आएगा, जब दोनों फोर्स बराबर हो जाएंगे। दोनों को बराबर किया तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू ये आ गई। जब इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू इतनी हो जाएगी तब उसके बाद और इलेक्ट्रॉन्स ऊपर या नीचे नहीं जाएंगे, कहीं पे भी नहीं जाएंगे, इक्विलिब्रियम अचीव हो जाएगा। तो उसकी वजह से अब पोटेंशियल डिफरेंस तो जनरेट हो गया ना, पॉजिटिव और नेगेटिव तो आ गए, यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट हो गया, और उस पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू कितनी है, बी वी एल। क्या ये बात समझ में आ रही है? उस पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू कितनी है भाई, B V L, that is the induced EMF generated in the rod due to the motion. Clear? बहुत बढ़िया, ठीक है जी। तो ये पूरा इसका जो है वो कच्चा चिट्ठा है जो हमने यहाँ पे आपके सामने खोल दिया है भाई, पूरा का पूरा जो है कंसेप्ट आपके सामने खोल के रख दिया है। क्लियर है? बहुत बढ़िया। तो यहां पे हम कहेंगे magnetic force on electrons, electrons पे मैग्नेटिक फोर्स, पूरा आगे तक ही लिखते हैं, magnetic force on electrons act downward due to which electrons get accumulated get accumulated at lower end. इसकी वजह से इलेक्ट्रॉन्स लोअर एंड पे एक्यूमुलेट हो जाते हैं, ठीक है ना। इलेक्ट्रॉन्स लोअर एंड पे एक्यूमुलेट हो जाते हैं, एक्यूमुलेट मतलब इकट्ठे हो जाते हैं। And electric field is generated, and electric field is generated, electric field generate हो जाती है। इसकी वजह से क्या जनरेट होती है? इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होती है। Finally an equilibrium is reached and further motion further motion of electrons stops, further motion of electrons stops. ये जो फॉर्मूला है ये आपको याद रखना है, ये इंड्यूस्ड ईएमएफ का फॉर्मूला है जो आपको याद रखना है। और ये हमारे पास है बीवीएल, ये क्या है? बीवीएल, बीवीएल ये इंड्यूस्ड ईएमएफ का फॉर्मूला है जो आपको याद रहना चाहिए। अब इसी फॉर्मूले का आगे भी यूज करेंगे भैया, ऑब्वियसली यूज तो करना पड़ेगा, बिना यूज किए काम तो चलेगा नहीं। यस सर, बिल्कुल सही बात है, चलो करेंगे। ऑल्टरनेट मेथड तो अभी बाद में देखेंगे, अभी पहले आगे की चीजें करेंगे, ठीक है जी। इसी चीज को करने का, ये बीवीएल को प्रोड्यूस करने का मैं एक और तरीका भी आपको बताऊंगा, मतलब इसी फॉर्मूले को निकालूंगा एक और मेथड से, देखना, लेकिन बाद में। अभी पहले इधर देखो, अब ये जो रॉड है ना, जो इसमें ईएमएफ इंड्यूस हुआ है, मैं क्या करता हूं, इस रॉड को कंडक्टिंग वायर्स के साथ टच करवा देता हूं। मैं इस रॉड को कंडक्टिंग वायर्स के साथ टच करवा देता हूं। कैसे, अभी मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूं। इधर बना देते हैं।
बहुत ध्यान से सुनिएगा भाई। क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड है पूरे रीजन में, ठीक है जी। मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू बी है, रॉड की लेंथ एल है और रॉड वी वेलोसिटी से मूव कर रही है। रॉड की लेंथ एल है और रॉड वी वेलोसिटी से क्या कर रही है, मूव कर रही है भाई। रॉड की लेंथ एल है और रॉड वी वेलोसिटी से मूव कर रही है, तो इंड्यूस्ड ईएमएफ इसके अंदर जनरेट होगा। रॉड के अंदर इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगा। कैसे जनरेट होगा, इधर देखो भाई, ठीक है। तो अब ध्यान से इस बात को समझिएगा कि भाई किस तरीके से हम इसको निकालेंगे। जो रॉड है वो कंडक्टिंग रेल्स पे रखी हुई है। किस पे रखी हुई है? ये कंडक्टिंग रेल्स। जैसे मान लो कि मेरा हाथ एक कंडक्टिंग रेल है, इसके ऊपर रॉड को मूव करवा रहे हैं, इनके साथ टच हो रही है, ये देखो, तो मेरे हाथ के साथ रॉड टच हो रही है, तो इसके साथ साथ मूव कर रही है, तो इनके साथ टच हो रही है। इन कंडक्टिंग रेल्स का रेजिस्टेंस आर है, कैपिटल आर, ठीक है जी। रॉड का भी कुछ रेजिस्टेंस मान लेते हैं, rod has internal resistance small R, ठीक है ना। रॉड का इंटरनल रेजिस्टेंस जो है वो स्मॉल आर है। अब ये जो रॉड है इसमें क्या जनरेट हुआ है? इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट हुआ है, जिसका पॉजिटिव कहां है ऊपर और जिसका नेगेटिव कहां है नीचे। मेरी बात ध्यान से सुनना, रॉड ऐसे जा रही है तो रॉड के अंदर इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट हुआ है, जिसका पॉजिटिव कहां है ऊपर और नेगेटिव कहां है नीचे। इसको मैं एज अ शॉर्टकट आपको याद करवा देता हूं। Rod moving in magnetic field, क्योंकि आगे यूज करना है ना हमें, तो rod moving in magnetic field acts as battery. ये बैटरी की तरह एक्ट करती है भाई। आप यहां पे देखो, ये रॉड क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड है, उसके अंदर मूव कर रही है, उसके अंदर क्या कर रही है, मूव कर रही है, तीनों आपस में परपेंडिकुलर है, ठीक है जी। उसके अंदर मूव कर रही है, तीनों आपस में क्या है, परपेंडिकुलर है। तो इधर पॉजिटिव आ गया और इधर नेगेटिव आ गया, यानी कि ये रॉड जो है एक बैटरी की तरह बिहेव कर रही है भाई। रॉड जो है एक बैटरी की तरह बिहेव कर रही है, इधर पॉजिटिव है इधर नेगेटिव है, ठीक है जी। इधर पॉजिटिव है और इधर क्या है, नेगेटिव है, ठीक है जी। इंड्यूस्ड ईएमएफ है, बी क्रॉस बी ऊपर, ठीक है जी, इंड्यूस्ड ईएमएफ है।
that is BVL। तो ये रॉड एक बैटरी की तरह बिहेव कर रही है जिसका पॉजिटिव टर्मिनल ऊपर है और नेगेटिव टर्मिनल नीचे है। पॉजिटिव टर्मिनल ऊपर है और नेगेटिव टर्मिनल नीचे है, ठीक है जी। वी क्रॉस बी ऊपर है, इलेक्ट्रॉन्स पे फोर्स नीचे है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऊपर है, मैग्नेटिक फोर्स नीचे है, इक्विलिब्रियम अचीव हुआ है, इंड्यूस्ड ईएमएफ इतना आ गया। अब ये रॉड एक बैटरी की तरह बिहेव कर रही है कि नहीं कर रही? कर रही है सर। एक चलती हुई रॉड मैग्नेटिक फील्ड के अंदर पोटेंशियल डिफरेंस या ईएमएफ प्रोड्यूस करती है तो वो एक बैटरी की तरह बिहेव करती है, ठीक है ना। Field acts as a battery, ये बैटरी की तरह एक्ट करती है। और बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल निकालने का तरीका क्या है? पॉजिटिव टर्मिनल निकालने के लिए जो बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल होगा, जो बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल होगा उसके लिए आप क्या करोगे? V cross B. अब वी क्रॉस बी करो, बस, कोई नेगेटिव कोई पॉजिटिव कोई कुछ नहीं देखना, वी क्रॉस बी करो। इलेक्ट्रॉन्स का मोशन नहीं निकालना, मुझे यह पता करना पॉजिटिव टर्मिनल किस तरफ होगा। V cross B, V cross B, उस तरफ क्या आ जाएगा? बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल आ जाएगा। अब ये जो रॉड इसके अंदर मूव कर रही है ये भी बैटरी की तरह एक्ट कर रही है, ठीक है ना। जब ये बैटरी की तरह एक्ट कर रही है तो इसका मतलब ये हुआ कि भैया इस डायग्राम को मैं ऐसे भी बना सकता हूं, देखना जरा। रॉड का इंटरनल रेजिस्टेंस मैं आर स्मॉल आर मान के चल रहा हूं, रॉड का भी कुछ रेजिस्टेंस मान के चल रहा हूं, और इसके साथ कैपिटल आर कनेक्टेड है, और रॉड जो है वो बीवीएल है, इसका इंड्यूस्ड ईएमएफ जो है वो बीवीएल है, बीवीएल है, बीवीएल है, बीवी बीवी बीवीएल है। समझ गए? बहुत बढ़िया। अब ये सर्किट कंप्लीट होता हुआ नजर आ रहा है। देखो अभी तो रॉड अकेली थी, इसमें कोई करंट नहीं है, कोई करंट नहीं है भाई। क्यों? क्योंकि सर्किट कंप्लीट नहीं हो रहा। क्या सर्किट कंप्लीट हो रहा है? अभी तो सिर्फ अकेली बैटरी है। बैटरी किसकी, रॉड किसकी तरह बिहेव कर रही है? बैटरी की तरह। अभी तो सिर्फ बैटरी है, मुझे निकालना था इंड्यूस्ड करंट। तो इंड्यूस्ड करंट निकालने के लिए मैंने क्या किया, इस रॉड को कैपिटल आर से कनेक्ट कर दिया। कैपिटल आर एक एक्सटर्नल रेजिस्टर हो गया भाई हमारे पास, ठीक है ना। इस एक्सटर्नल रेजिस्टेंस से मैंने इसको कनेक्ट कर दिया और ये स्मॉल आर है यहाँ पे, ठीक है जी। ये कैपिटल आर है, ये स्मॉल आर है, और इंड्यूस्ड ईएमएफ जो है वो बीवीएल है, ठीक है ना। ये कैपिटल आर, ये स्मॉल आर और ये इंड्यूस्ड ईएमएफ बीवीएल, जो कि इसके अंदर यहाँ पे बन के आया है हमारे पास। क्लियर है जी? इसकी वजह से अब इस रॉड में करंट पैदा होगा।
क्या पैदा होगा? करंट पैदा होगा। ऐसे ही जाएगा ना, क्योंकि ये पॉजिटिव टर्मिनल है, ये नेगेटिव टर्मिनल है, तो रॉड के अंदर जो इंड्यूस्ड करंट होगा वो ऐसे जाएगा। क्लियर है जी? इंड्यूस्ड करंट है ये, ठीक है जी, इंड्यूस्ड करंट है। तो इस इंड्यूस्ड करंट की वजह से, अब ये देखो ये बीवीएल है, इंड्यूस्ड करंट क्या होगा, आई इंड्यूस्ड लिख देता हूं मैं, E by capital R plus small R, total resistance देखो, तो यहां पे लिखेंगे BVL by capital R plus small R. ये हमारे पास हो गया इंड्यूस्ड करंट, ये हमारे पास हो गया इंड्यूस्ड करंट भैया, ये इंड्यूस्ड करंट की वैल्यू आ गई, ठीक है ना, B V L by capital R plus small R, capital R plus small R, ठीक है ना, this is the value of induced current. अब सुनो मेरी बात, इस रॉड में करंट पैदा हुआ है, इस रॉड में क्या पैदा हुआ है? करंट पैदा हुआ है। ऐसे रॉड में करंट पैदा हुआ है, ऐसे दिख रहा है आपको। पंगे छोटे नहीं है भाई, और पंगे एक दो नहीं है, पंगे बहुत हैं। जब हम करंट प्रोड्यूस करना चाहते हैं ना, तो पंगे बहुत आते हैं। पंगा पता क्या आ रहा है, पंगा पता क्या आ रहा है, पंगा ये आ रहा है कि इसमें इंड्यूस्ड करंट चला गया और ये रॉड के अंदर करंट है और रॉड मैग्नेटिक फील्ड में रखी हुई है। ध्यान देना, ध्यान देना, रॉड के अंदर करंट है और रॉड मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखी हुई है, तो उस पर फोर्स लगेगा, मैग्नेटिक फोर्स रॉड पे लगेगा भैया। रॉड पे अब मैग्नेटिक फोर्स निकालना पड़ेगा। रॉड पे जो मैग्नेटिक फोर्स का फॉर्मूला होता है वो होता है I L क्रॉस बी। तो इस पे एल क्रॉस बी करना पड़ेगा। एल की डायरेक्शन बेटा वो होती है जो करंट की डायरेक्शन होती है, तो करंट की डायरेक्शन ऊपर है, तो एल अंदर बी, मैग्नेटिक फोर्स इधर, L cross B, magnetic force इधर, L cross B, L cross B. इस तरफ मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है भाई, इस तरफ मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है, ठीक है जी। ये बात का आपको ध्यान रखना पड़ेगा।
ये मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है इसके ऊपर, ठीक है ना। This is the magnetic force acting on the rod. ये रॉड पे मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है भाई, ऐसे लग रहा है ये, ठीक है जी, ये ऐसे की तरफ लग रहा है, मैग्नेटिक फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है। This is the direction of the magnetic force acting on the rod. ऐसे लगेगा पीछे की तरफ, ठीक है जी, पीछे की तरफ मैग्नेटिक फोर्स लगेगा। अब ये वेलोसिटी आगे है, मैग्नेटिक फोर्स पीछे है। पहले तो ये निकाल लेते हैं कि ये कितना लगेगा। फॉर्मूला होता है I L B sine theta. सबसे पहली बात तो करंट कौन सा है? इंड्यूस्ड करंट। लेंथ है, मैग्नेटिक फील्ड है। साइन थीटा, थीटा कौन सा होगा? लेंथ वाई एक्सिस में, मैग्नेटिक फील्ड जेड में, लेंथ वाई में, मैग्नेटिक फील्ड जेड में, थीटा 90। तो मैग्नेटिक फोर्स जो लग रहा है वो हमारे पास लग रहा है I induced into L into B, और ये आई इंड्यूस्ड है, ये आई इंड्यूस्ड है भाई। तो B V L by capital R plus small R into L into B, B V L by capital R plus small R into L into B, ये बन रहा है भाई। B V L by capital R plus small R into L into B, ये मैग्नेटिक फोर्स है। आप देखो मैग्नेटिक फोर्स कितना बन गया। मैग्नेटिक फोर्स जो रॉड पे लग रहा है B square L square V by capital R plus small R. पता पंगा क्या है? देखो, अगर ये मैग्नेटिक फोर्स पीछे नहीं लगता, मैं फील करवा रहा हूं आपको, अगर ये मैग्नेटिक फोर्स पीछे नहीं लगता तो हमारी जिंदगी की सारी दिक्कतें सॉल्व हो जाती। सर कैसे? आपके मैग्नेटिक फोर्स पीछे लगने की वजह से हमारी जिंदगी की दिक्कतें कैसे सॉल्व हो जाती? भैया मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है पीछे, ठीक है, क्या ये इसकी वेलोसिटी को कम कर रहा होगा? क्योंकि वेलोसिटी आगे है। अब वेलोसिटी की वजह से क्या प्रोड्यूस हो रहा है भाई? रॉड के चलने की वजह से इंड्यूस्ड ईएमएफ आया, उसकी वजह से इंड्यूस्ड करंट आया। इसका मतलब रॉड के चलने की वजह से करंट आ रहा है, रॉड के चलने की वजह से करंट आ रहा है। अब रॉड को हमने एक बार धक्का मार दिया, उसके चलने की वजह से करंट आ गया। तो अगर रॉड को कोई रोकने वाला नहीं होता तो क्या ये रॉड हमेशा चलती रहती? यस सर। तो क्या रॉड में हमेशा करंट आता रहता? यस सर। तो क्या एक बार रॉड को धक्का मार के हम जिंदगी भर के लिए करंट ले सकते थे? Yes sir.
कभी सुना है कि ऐसे इतनी आसानी से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो जाएगी, घरों में बिजलियां आ जाएंगी, बिजलियां दौड़ेंगी कूदेंगी? भाई आपने क्या किया, सबके पास एक रॉड होती, रॉड को धक्का मारा, रॉड धक्का मारा, चलती जाएगी चलती जाएगी चलती जाएगी चलती जाएगी चलती जाएगी, कहीं तो रुकेगी। चलो वैसे तो घर के अंदर इतनी जगह नहीं होती रॉड के मूव करने के लिए, हम बात कर रहे हैं वैसे ही। भाई रॉड को एक बार धक्का मारा, अगर वो हमेशा के लिए चलती जाएगी तो हमेशा के लिए करंट प्रोड्यूस करती चली जाएगी। ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि एक बार धक्का मार के हमें तो उसके बाद कोई वर्क ही नहीं करना पड़ा, हमें तो उसके बाद कोई वर्क ही नहीं करना पड़ा, तो लेकिन करंट फिर भी आ रहा है, ऐसा पॉसिबल नहीं है। इसीलिए मैग्नेटिक फोर्स इसको रोकने के लिए कहां लगा है, पीछे लगा है। हम चाहते हैं to keep the rod moving with constant velocity. मैं चाहता हूं कि रॉड कांस्टेंट वेलोसिटी से चलती रहे। मैं इस पे एक्सटर्नल फोर्स लगाऊंगा is equals to magnetic force आगे की तरफ। मैं इस पे एक्सटर्नल फोर्स लगाऊंगा आगे की तरफ, मैग्नेटिक फोर्स पीछे, एक्सटर्नल फोर्स आगे, मैग्नेटिक फोर्स पीछे, एक्सटर्नल फोर्स आगे, ये पीछे ये आगे। एक्सटर्नल फोर्स इस पे लगेगा आगे की तरफ, जो मुझे लगाना पड़ेगा क्योंकि मुझे काम करना पड़ेगा। भाई अगर मुझे करंट चाहिए ना, वरना ये रॉड रुक जाएगी, मैं रुकने नहीं देना चाहता, मैं चाहता हूं मुझे करंट मिलता रहे, तो मुझे काम करना पड़ेगा। मैं हूं एक्सटर्नल एजेंट, तो मैंने इस पे क्या लगाया, आगे की तरफ फोर्स लगाया, और मुझे उतना ही लगाना पड़ेगा अगर मुझे इसे कांस्टेंट वेलोसिटी से चलाना है, क्योंकि कांस्टेंट वेलोसिटी का मतलब होता है एक्सेलरेशन जीरो, यानी कि net force zero. Acceleration zero मतलब force zero, net force zero मतलब जितना पीछे लग रहा है उतना ही अगर मैं आगे लगा दूं तो रॉड कांस्टेंट वेलोसिटी से चलती रहेगी। बिल्कुल न्यूटन का पहला लॉ भी यही कहता है कि अगर कोई चीज पहले से चल रही है, पहले से चल रही है तो वो चलती ही रहेगी, अगर उस पर नेट एक्सटर्नल फोर्स क्या है, जीरो है। तो नेट एक्सटर्नल फोर्स अगर मैं जीरो रखूं, जितना पीछे लग रहा है उतना ही आगे लगा दूं, तो रॉड जो चल रही है वो चलती ही रहेगी और उतनी ही वेलोसिटी से चलती रहेगी, तो मेरा एक्सटर्नल फोर्स भी उतना ही होगा, यानी कि यहां पे जो एक्सटर्नल फोर्स होगा वो होगा B square L square V by capital R plus small R. इतना ही एक्सटर्नल फोर्स मुझे भी लगाना पड़ेगा जितना यहां पे मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है, इतना ही एक्सटर्नल फोर्स मुझे भी लगाना पड़ेगा जितना मैग्नेटिक फोर्स यहां पे लग रहा है। B square L square V by capital R plus small R. ठीक है जी, this is the external force that should be acting on the rod. Magnetic force लगा पीछे, एक्सटर्नल फोर्स लगा आगे, पीछे आगे पीछे आगे, तो इसकी वजह से हमारे पास ये इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट हो गया। ठीक है जी, समझ में आई बात? देखो हुआ क्या है, अभी कहानी बाकी है, अभी तो Motional EMF चल रहा है ये, ठीक है ना। ये आपको काफी इमोशनल कर देगा भैया, इतना इमोशनल कर देगा, इतना इमोशनल कर देगा कि आपको इमोशनल करने के लिए बहुत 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 काफी है ये। चलिए सुनिएगा, मैं आपको क्या कह रहा हूं कि भैया ये रॉड मैग्नेटिक फील्ड के अंदर मूव कर रही है, इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट हो रहा है, इंड्यूस्ड करंट जनरेट हो रहा है। जैसे ही इस रॉड के अंदर करंट आया, इस पे मैग्नेटिक फोर्स पीछे की तरफ लगना शुरू हो गया, इतना लगना शुरू हो गया। जैसे ही ये मैग्नेटिक फोर्स पीछे लगना शुरू हुआ तो हमें आगे लगाना पड़ेगा ताकि ये रॉड चलती रहे, वरना ये रॉड रुक जाएगी। तो हमने आगे की तरफ फोर्स लगाया, उतना ही लगाया जितना मैग्नेटिक फोर्स है, क्योंकि रॉड को हम कांस्टेंट वेलोसिटी से चलाना चाहते हैं, इससे ज़्यादा से नहीं चलाना चाहते। तो हम उतना ही फोर्स लगाएंगे जितना पीछे लग रहा है कि ठीक है भाई सब वो कैंसिल हो जाए और रॉड अपना जो चल रही है वो चलती रहे। ठीक है जी, उतना ही फोर्स हमने एक्सटर्नल एजेंट बन के लगा दिया। सिंपल सी बात है, अगर मुझे इलेक्ट्रिसिटी चाहिए तो मुझे काम करना पड़ेगा और मुझे फोर्स लगाना पड़ेगा। मैं हाथ पे हाथ धर के नहीं बैठ सकता कि एक बार रॉड आई हमारे पास, उसका चला दिया, धक्का मार दिए, अब चलती रहेगी चलती रहेगी चलती रहेगी, ऐसा नहीं हो सकता। ठीक है जी, ओके। अब सुनो मेरी बात आगे, अभी कहानी खत्म नहीं हुई, अभी वर्क पावर की कहानी बाकी है। फोर्स की कहानी तो हो गई, अभी पावर पे आ जाओ, वर्क पे आ जाओ। वर्क का रेट जो होता है, वर्क डन बाय टाइम, वो पावर होता है, तो सीधा पावर पे आएंगे, ठीक है ना। इलेक्ट्रिकल सर्किट्स में पावर मेन चीज होती है, इसीलिए हम सीधा पावर निकाल रहे हैं। मैग्नेटिक फोर्स पीछे, एक्सटर्नल फोर्स आगे, वेलोसिटी भी आगे, ठीक है जी। ये कैपिटल आर, ये लेंथ हो गई, ये मैग्नेटिक फील्ड हो गई, ठीक है जी। अब सुनिएगा इधर, एक्सटर्नल फोर्स आगे, मैग्नेटिक फोर्स पीछे, वेलोसिटी आगे। अब ध्यान से इस बात को समझिएगा कि पावर, अगर एक्सटर्नल एजेंट की पावर निकाली जाएगी, पावर जो होती है वो एफ डॉट वी होती है।
F dot V. मैं एक्सटर्नल एजेंट की पावर निकालना चाहता हूं। एक्सटर्नल एजेंट ने कितना काम किया उसकी power, rate of doing work, power के वर्क के करने का रेट, ठीक है जी। दोनों आगे हैं, दोनों में angle cos zero, cos zero one होता है। एफ एक्सटर्नल क्या है, B square L square V by capital R plus small R और इनटू वेलोसिटी है। तो एक्सटर्नल पावर, यहां पे वेक्टर क्यों लिख रहा हूं भाई मैं, पागल हूं क्या मैं? तो एक्सटर्नल पावर जो हमें लगानी पड़ेगी, अब वेलोसिटी का भी स्क्वायर हो गया। देखो इसको याद करने का तरीका, इसको याद करने का तरीका, अब वेलोसिटी का भी स्क्वायर हो गया, B square L square V square by capital R plus small R, जो भी टोटल रेजिस्टेंस। पावर में तीनों का स्क्वायर हो गया, बीवीएल तीनों का स्क्वायर हो गया और नीचे टोटल रेजिस्टेंस। फोर्स में देखो, फोर्स को याद करने का तरीका, याद करने हैं सारे, वेलोसिटी में स्क्वायर नहीं है, इंड्यूस्ड ईएमएफ तो याद रहेगा, उसको टोटल रेजिस्टेंस से डिवाइड कर दो, करंट आ गया। यहाँ पे फोर्स में वेलोसिटी में स्क्वायर नहीं है और पावर जब आप लिख रहे हो तो तीनों में स्क्वायर है। ये इतनी पावर हमें लगानी पड़ेगी, इतनी पावर हमें लगानी पड़ेगी। अब हम देखते हैं कितनी पावर खर्च हो गई। इतनी पावर तो हमें लगानी पड़ी। अब ये मैं देखता हूं पावर कितनी डिसिपेट हो गई। डिसी मत, डिसिपेट मतलब अब बेटा देखो क्या हो रहा है, इसमें करंट फ्लो हो रहा है, इसमें करंट फ्लो हो रहा है, करंट की वजह से इसमें रेजिस्टर गर्म होगा, प्लस इस रॉड का भी अपना रेजिस्टेंस है, इस रॉड का भी अपना रेजिस्टेंस है, तो ये भी गर्म होगा, तो इसमें पावर डिसिपेट होगी, हीट प्रोड्यूस होगी। तो वो कितनी होगी? पावर डिसिपेट का फॉर्मूला होता है आई स्क्वायर आर। यहाँ पे आई इंड्यूस्ड का स्क्वायर इनटू रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस यहाँ पे क्या होगा, R plus small R. I square R formula होता है, तो आई इंड्यूस्ड का square into capital R plus small R. I induced कितना है, P V L by capital R plus small R, square है, तीनों का स्क्वायर है, और इंटू आर प्लस आर। तो एक आर प्लस आर कट गया, तो पावर डिसिपेटेड कितनी हो गई, B square L square velocity का square by capital R plus small R, B square L square velocity का square by capital R plus small R. ठीक है जी, ये डिसिपेटेड पावर हो गई। यही तो लगाई थी, यही तो लगाई थी भाई। सारी हीट में चली गई क्या? बिल्कुल सारी हीट में चली गई भैया। ध्यान से सुनो, रॉड चली, करंट आया, मैग्नेटिक फोर्स पीछे हमने लगाया आगे, तो हमारे द्वारा किया जाने वाला सारा वर्क हीट में चला गया, बर्बाद। लेकिन करंट तो आया ना, यही तो चाहते थे भैया, हीट में कन्वर्ट होने से पहले वो वर्क इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हुआ, फिर हीट में कन्वर्ट हुआ गर्म होने की वजह से। तो note, whole of our mechanical work, mechanical work किसकी वजह से हुआ? एक्सटर्नल पावर की वजह से, ठीक है ना, कन्वर्टेड इनटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी, क्योंकि करंट पैदा हुआ, and then into heat, then into heat. तब ये सारा वर्क किस में चला गया? हीट में चला गया। Power dissipated, heat produced. Power dissipated भी वही है, पावर एक्सटर्नल भी यही है। इसका मतलब हमारे द्वारा किया जाने वाला सारा वर्क इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हुआ और फिर वो किस में कन्वर्ट हुआ? हीट में कन्वर्ट हुआ। भाई खत्म हो गई बात, बहुत बढ़िया। तो ये बात आपको पूरी ध्यान रहनी चाहिए, Motional EMF का पूरा कच्चा चिट्ठा सुन लो। अगर रॉड अकेली है, कोई सर्किट वर्किट नहीं है, तो सिर्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा, करंट वरंट कुछ नहीं होगा, ठीक। अब रॉड को सर्किट के साथ लगा दिया तो करंट आएगा, करंट से मैग्नेटिक फोर्स आएगा, मैग्नेटिक फोर्स आएगा तो एक्सटर्नल हमें भी लगाना पड़ेगा, एक्सटर्नल हमें लगाना पड़ेगा तो पावर भी लगानी पड़ेगी, पावर आ गई तो पावर डिसिपेटेड कैलकुलेट की, दोनों चीजें आपस में बराबर हैं, बात खत्म हो। कौन कौन से फॉर्मूले आपको याद करने हैं? एक ये, एक ये, ये दोनों आ, मतलब मैग्नेटिक फोर्स और एक्सटर्नल बराबर हैं दोनों, ठीक है ना, और एक्सटर्नल पावर और डिसिपेटेड पावर ये दोनों भी बराबर हैं। बस ये याद कर लोगे आपका काम खत्म हो गया, मतलब इसका काम खत्म हो गया, आपका काम नहीं भाई, आपको कौन खत्म कर सकता। Motional EMF क्या है? ईएमएफ है ये, Motional EMF है। कैसा है? Motional EMF है। क्लियर हुई बात? क्लियर हुई कि नहीं हुई? ठीक है जी, बहुत बढ़िया। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये रॉड है, ये इसका एंड ए है, ये इसका एंड बी है, ये वी वेलोसिटी से चल रही है, क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड है। आपसे पूछेंगे which end is at higher potential, कौन सा एंड हायर पोटेंशियल पे है? बताओ भाई, कौन सा एंड हायर पोटेंशियल पे? आपको कुछ नहीं करना, आपको पॉजिटिव टर्मिनल ढूंढना है। मैंने आपको बताया था वी क्रॉस बी करना है, वी क्रॉस बी कौन सा टर्मिनल ऊपर जा रहा है, ठीक है ना। सोल्यूशन के लिए क्या करो, सिंपल, वी क्रॉस बी करो, ठीक है ना, वी क्रॉस बी करो। वी क्रॉस बी जब आप करोगे तो ऊपर की तरफ आएगा, ऊपर की तरफ आएगा तो यानी कि ऊपर की तरफ कौन सा टर्मिनल है, पॉजिटिव, यानी कि ए जो होगा वो हायर पोटेंशियल पे होगा और बी जो है वो लोअर पोटेंशियल पे होगा, ठीक है जी। Which end is at the higher potential, answer क्या होगा, ए। आंसर क्या होगा, ए। ए जो है वो हायर पोटेंशियल पे है। अच्छा, इसी में मान लो रॉड को डॉट मैग्नेटिक फील्ड में रख दें, ठीक है जी, रॉड को डॉट मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया भाई। अब बताओ कौन सा एंड हायर पोटेंशियल पे होगा, which end is at higher potential. अब कौन सा एंड हायर पोटेंशियल पे है, अब कौन सा एंड है भैया, कौन सा एंड है? वी क्रॉस बी ऐसे नहीं करना, वी क्रॉस बी बाहर की तरफ आ रही है मैग्नेटिक, नीचे, यानी कि ये बनेगा ऐसे। कौन सा एंड होगा, बी। आंसर क्या होगा यहाँ पे, बी होगा भैया, क्योंकि पॉजिटिव टर्मिनल अब नीचे होगा तो वो एंड हायर पोटेंशियल पे होगा। मान रहे हो बात? इस तरीके की चीजें आपसे पूछी जा सकती हैं भाई। इंड्यूस्ड ईएमएफ कितना होगा, बीवीएल, और हायर पोटेंशियल और लोअर पोटेंशियल देखने का तरीका क्या है, पॉजिटिव टर्मिनल आपको वी क्रॉस बी से मिलेगा, पॉजिटिव टर्मिनल आपको वी क्रॉस बी से मिलेगा, बस ये याद रखना। ऑल्टरनेट मेथड, इस रॉड के इंड्यूस्ड ईएमएफ को देखने का एक और तरीका है भाई हमारे पास, है ना। रॉड के इंड्यूस्ड ईएमएफ को देखने का एक और तरीका है हमारे पास जिसको अभी हम डिस्कस करेंगे। ऑल्टरनेट मेथड क्या है, देखो भाई जरा, ये रॉड है, इसकी लेंथ एल है, ये रेजिस्टेंस है, क्या जी, ध्यान से सुनना, ये मैग्नेटिक फील्ड है, ये कुछ फ्लक्स एनक्लोज्ड कर रही है भाई, इसको मैं एक्स मान लेता हूं। क्या ये एरिया है यहां पे? L into X, X variable है क्योंकि ये रॉड मूव करती रहेगी तो एक्स बढ़ता रहेगा, ठीक। एरिया L इंटू एक्स है, इस एरिया के अंदर मैग्नेटिक फील्ड है मतलब मैग्नेटिक फ्लक्स है, इस एरिया के अंदर मैग्नेटिक फील्ड है मतलब मैग्नेटिक फ्लक्स है भैया। तो अगर इसके अंदर मैग्नेटिक फ्लक्स है, है ना, इसके अंदर मैग्नेटिक फ्लक्स है, तो उस मैग्नेटिक फ्लक्स की वजह से अब इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगा जब फ्लक्स चेंज होगी। सर फ्लक्स क्यों चेंज होगी? क्योंकि वेलोसिटी रॉड की आगे है। जब रॉड की वेलोसिटी आगे है तो क्या इसका एरिया ये इंक्रीज हो रहा है? Area enclosed by rod, enclosed by loop कह लो, ये better word. Area enclosed by loop कितना है? एल एक्स है, एल एक्स, ठीक है जी। तो फ्लक्स क्या लिखेंगे? बी डॉट ए होती है बेटा। पहले तो आप ये देखो मैग्नेटिक फील्ड अंदर है, एरिया वेक्टर भी अंदर ही मान लो, क्योंकि ये रहा एरिया, ये रहा एरिया, इसका एरिया वेक्टर अंदर मान लो या बाहर की तरफ मान लो। एरिया वेक्टर जो होता है वो सरफेस के परपेंडिकुलर होता है। सरफेस ये रही, तो इसका एरिया वेक्टर या तो बाहर मानोगे या आप अंदर मान लो, तो एरिया वेक्टर भी हम अंदर ही मान लेते हैं, ठीक है ना। तो बी ए कॉस जीरो, तो यहां पे फ्लक्स आ गई B into A. Induced EMF होता है d phi by d t. B तो कांस्टेंट है, एरिया का ही डिफरेंशिएशन होगा। बी तो कांस्टेंट है, एरिया का ही डिफरेंशिएशन होगा। एरिया क्या है? L x. एरिया क्या है भाई? एल एक्स है, ठीक है जी। तो एरिया एल एक्स है तो एल बाहर आ गया और यहां पे बचा dx by d t. dx by d t क्या होता है? वेलोसिटी। एक्स के चेंज होने का rate with respect to time. BVL खत्म, BL dx by dt, dx by dt है वेलोसिटी, खत्म हो गई भाई बात। इंड्यूस्ड ईएमएफ की वैल्यू आ गई बीवीएल, इंड्यूस्ड ईएमएफ की वैल्यू आ गई भाई कितनी? बीवीएल आ गई। क्या हो गया? क्या ये अल्टरनेट तरीका पसंद आया? फ्लक्स के चेंज से, फ्लक्स का चेंज निकाला है भाई, फ्लक्स निकाली है और फ्लक्स का चेंज निकाला है, ठीक है जी, बहुत बढ़िया, okay. Fleming right hand rule, Fleming के राइट हैंड रूल से आप इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन या थंब का, थंब से मोशन ऑफ कंडक्टर निकाल सकते हो। वैसे तो जरूरत नहीं है, सिर्फ राइट हैंड थंब रूल काफी है, no need बट पता होना चाहिए, इसकी कभी जरूरत नहीं पड़ती, बट पता होना चाहिए। इसकी कभी जरूरत नहीं पड़ती, लेकिन आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना, ये जरूरी बात है, आपको ये बात पता होनी चाहिए। देखो क्या है, वेलोसिटी, मैग्नेटिक फील्ड, मान लो आपको ये पता है, आपको इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन निकालनी है, right hand rule लगाओ, ये मेरा राइट हैंड है, हाँ ये मेरा राइट हैंड, ठीक है जी, ध्यान देना, अपना अपना राइट हैंड निकालो। राइट हैंड थंब रूल नहीं, ये तो थंब रूल है, ज्यादातर तो राइट हैंड थंब रूल से इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन आ गई थी, ठीक है जी, हमें वी क्रॉस बी से पता चल गया था बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल ऊपर है तो इंड्यूस्ड करंट ऊपर आएगा, ठीक है ना, ये पता चल गया था हमें। लेकिन अब मैं दूसरे तरीके से बता रहा हूं, ऐसे फर्स्ट फिंगर मैग्नेटिक फील्ड की तरफ करो, ये वाली फिंगर मैग्नेटिक फील्ड, थंब को मोशन की तरफ करो, मतलब वेलोसिटी की तरफ, ठीक है जी, थंब को मोशन की तरफ करो, first finger magnetic field, thumb motion, देखो ये फर्स्ट फिंगर है, इसको मैं अंदर लेके जा रहा हूं, थंब मोशन, थंब मोशन, तो ये जो फिंगर है ये इंड्यूस्ड करंट बता रही है, ये देखो इंड्यूस्ड करंट बता रही है भाई, ये मैग्नेटिक फील्ड और ये इंड्यूस्ड करंट, ठीक है जी। तो इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन हमें मिल गई, मुबारक हो। तो ये मैग्नेटिक फील्ड बता रही है भाई फर्स्ट फिंगर, फर्स्ट फिंगर को एफ लिख देता हूं, ठीक है जी। थंब जो है हमारा वो मोशन ऑफ कंडक्टर वेलोसिटी बता रहा है। तो सेंट्रल फिंगर जो होगी, यानी कि सेंट्रल यानी कि मिडल फिंगर, सेंट्रल को बोल सकते हैं मिडल फिंगर, और मिडल फिंगर को एम से लिख सकते हैं बेटा। तो ये हमें इंड्यूस्ड करंट बता रहा है आई। इसको याद करने का तरीका पता क्या है, ये देखो एफ बी, एफ बी यानी कि फेसबुक, ऐसे याद कर रखा मैंने, first finger magnetic field Facebook, ठीक है। सेंट्रल यानी कि middle finger M, middle finger का एम और इंड्यूस्ड करंट का I, M आई, ये मोबाइल ब्रांड हो गया, एम आई के मोबाइल आते हैं ना, बस एम आई हो गया। और थंब जो है वो वेलोसिटी बता रहा है, तो टम्ब, थंब जो है वो वेलोसिटी बता रहा है, टेलीविजन, टीवी, टेलीविजन हो गया ये, और ये मोबाइल ब्रांड हो गया, फेसबुक हो गया, मोबाइल ब्रांड हो गया और टीवी हो गया। फेसबुक, मोबाइल ब्रांड एमआई और TV, F B M I TV, F B M I TV. ऐसे याद करने का तरीका ये मैंने बनाया है। अच्छा लगे तो याद करिएगा, नहीं तो जैसे आप याद करते हैं वो कर लीजिएगा, जरूरत कहीं नहीं पड़ेगी, लेकिन कोई पूछ ले तो पता होना चाहिए। रास्ते में कोई आते जाते पूछ ले, हाँ भाई Fleming right hand rule, ए भाई बता दे, बताना पड़ेगा। Vector form, अगर इसी को Vector form में लिखना हो तो किस तरीके से लिखा जाएगा भैया? इसी को Vector form में लिखना हो तो कैसे लिखेंगे? इसको Vector form में लिखना हो तो induced EMF V cross B, अगर डीई लिखना हो छोटा सा ईएमएफ तो वो होता है V cross B dot DL. अगर पूरा का करना हो तो integration V cross B dot DL का इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन करके ये डीएल लेंथ बाहर भी आ सकती है अगर सब कुछ कांस्टेंट है तो। तो ये V cross B dot DL होता है या V cross B dot L होता है। V cross B dot L, V cross B dot L, DE लिखना हो तो V cross B dot DL, integration कर दो तो ये V cross B dot L बन गया भाई। एल और ई में कंफ्यूज मत हो जाना, ये ई है ये एल है, एल बड़ा है ये ई छोटा है। तो V cross B dot L, V cross B dot L, V cross B dot L या B V L, scalar form में बी वी एल जो हमने वो तब है जब तीनों परपेंडिकुलर है, और ये Vector form में, बस याद होना चाहिए और इसका ज़्यादा कोई वो नहीं है, ठीक है ना, ज़्यादा हमें कहीं पे यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, बस याद होना चाहिए कि Vector form में इसे ये बोलते हैं। ओके जी, अब मैं आपको कुछ एक एग्जाम्पल करवाऊंगा, उन एग्जाम्पल्स की मदद से हम ये सीखेंगे कि अब जो रॉड है अगर परपेंडिकुलर ना हो तो क्या होगा। If rod is not perpendicular, अगर रॉड परपेंडिकुलर नहीं है बट पैरेलल है टू वेलोसिटी, मतलब वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड आपस में, सॉरी लेंथ आपस में पैरेलल है। ध्यान से देखो, रॉड जिस तरफ जा रही है उसी तरफ इसकी लेंथ है, ठीक, सुनो, अब इस पे मैग्नेटिक फोर्स किस तरफ लगेगा? V क्रॉस B ऊपर, इलेक्ट्रॉन्स पे मैग्नेटिक फोर्स नीचे, इलेक्ट्रॉन्स पे मैग्नेटिक फोर्स नीचे, लेकिन नीचे जगह ही नहीं है बेटा। जगह कहाँ है मूव करने के लिए? मूव करने के लिए जगह ही नहीं है। आप ध्यान से देखो ना यार, देखो उसमें तो रॉड परपेंडिकुलर थी, उसमें तो रॉड परपेंडिकुलर थी तो इलेक्ट्रॉन्स नीचे चले गए और ऊपर इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो गई तो पोटेंशियल डिफरेंस पूरा हो गया। ये देखो इस एग्जांपल में ये था कि इस पे भी इलेक्ट्रॉन्स पे नीचे फोर्स लगा था, मैग्नेटिक फोर्स पे मैग्नेटिक फोर्स इलेक्ट्रॉन्स पे नीचे लगा था, तो इलेक्ट्रॉन्स नीचे चले गए और ऊपर इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो गई, पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट हो गया। ठीक है जी। लेकिन इस केस में वी क्रॉस बी ऊपर है, इलेक्ट्रॉन्स पे फोर्स नीचे है क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव चार्ज हैं, लेकिन नीचे जाने के लिए जगह ही नहीं है, no space to move electrons. तो इलेक्ट्रॉन्स को मूव करने का कोई स्पेस ही नहीं मिल रहा, इसका मतलब इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट ही नहीं होगा भाई। बहुत पतली रॉड है ये, बहुत पतली रॉड है, थिन रॉड, इसको बोल दो कि थिन रॉड है ये। जो भी एग्जांपल कर रहे हैं हम थिन रॉड के लिए कर रहे हैं, ठीक है जी। बहुत पतली रॉड है, इलेक्ट्रॉन्स के मूव करने की जगह ही नहीं है, जगह ही नहीं है तो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से इंड्यूस्ड ईएमएफ जो आएगा वो जीरो आएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स मूव ही नहीं कर सकते, मूव ही नहीं कर सकते तो पॉजिटिव नेगेटिव जनरेट ही नहीं होंगे, पॉजिटिव नेगेटिव जनरेट ही नहीं होंगे तो इंड्यूस्ड ईएमएफ आएगा ही नहीं, तो इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या आ गया, जीरो आ गया। तो अगर रॉड की जो वेलोसिटी है वो लेंथ के पैरेलल है तो इंड्यूस्ड ईएमएफ जीरो आएगा, परपेंडिकुलर है तो आएगा, पैरेलल में नहीं आएगा जी। परपेंडिकुलर है तो आएगा, पैरेलल में नहीं आएगा जी। तो इसके लिए अब मैंने आपको शॉर्टकट बना के दूंगा भाई, मैं अब आपको इन्हीं चीजों का शॉर्टकट बना के दूंगा। अब अगर क्वेश्चन आ जाए, ये टीबी स्पेशल शॉर्टकट बना के दे रहा हूं भाई, अगर क्वेश्चन आ जाए कि रॉड थोड़ी टिल्टेड है, ना तो पैरेलल है ना ही परपेंडिकुलर है, रॉड थोड़ी टिल्टेड है, इसकी वेलोसिटी v है, एंगल अल्फा है, लेंथ L है, मैग्नेटिक फील्ड B है, वेलोसिटी v है, लेंथ L है, एंगल अल्फा है, मैग्नेटिक फील्ड B है, लेकिन रॉड थोड़ी टिल्टेड है at some random angle, velocity at some random angle to length, find induced EMF.
Across the ends of the rod. Rod के एंड्स के अक्रॉस इंड्यूस्ड EMF बताएं भाई कितना होगा। रॉड के एंड्स के अक्रॉस इंड्यूस्ड EMF बताएं भाई कितना होगा। बेहद आसान है, कोई मुश्किल सवाल नहीं है, ये मुश्किल सवाल नहीं है, आसान सवाल है। देखो करना क्या है आपको, करना क्या है वो सुनो, बहुत आसान चीज करनी है आपको। देखो सबसे पहले मैंने आपको बताया कि रॉड जब परपेंडिकुलर होगी ना वो लेनी है भाई। रॉड परपेंडिकुलर रॉड होगी तो वो EMF इंड्यूस करेगी, पैरेलल वाली नहीं करेगी। तो इस रॉड का परपेंडिकुलर कंपोनेंट ले लो वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड के, बस शॉर्टकट यही है। Take perpendicular vector length, perpendicular length, take, take perpendicular vector length to velocity and magnetic field. बस वेक्टर लेंथ क्यों लिखा है मैंने वो भी मैं आपको बताऊंगा। आपको वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर वेक्टर लेंथ लेनी है, वेक्टर लेंथ लेनी है भाई मेरे, वेक्टर लेंथ, ठीक है ना। वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर वेक्टर लेंथ लेनी है। अब ये देखो वेलोसिटी ऐसे, मैग्नेटिक फील्ड अंदर है, लेंथ क्या इसके परपेंडिकुलर है? नहीं, लेंथ इसके परपेंडिकुलर नहीं है। आपको घबराने की जरूरत नहीं है भाई, आपको घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, सिंपल सी बात करनी है। आपको ये लेंथ, ये लेंथ एल है, वेलोसिटी v है ऐसे, इसके परपेंडिकुलर ये लेंथ लेनी है। ये देखो मैं आगे बना रहा हूं इसको बेटा, ये एंगल अल्फा है तो ये भी अल्फा होगा, ये वाली लेंथ होगी एल कॉस अल्फा, अल्फा के साथ वाली, और इसके सामने वाली क्या होगी, L sine alpha, L sine alpha. ये परपेंडिकुलर है वेलोसिटी के, ये लेंथ परपेंडिकुलर दिख रही है वेलोसिटी के, बस। और मैग्नेटिक फील्ड के तो परपेंडिकुलर है ही, मैग्नेटिक फील्ड तो पूरे प्लेन के परपेंडिकुलर है, क्योंकि ये सब कुछ जो चल रहा है ये तो एक्स वाई प्लेन में चल रहा है, मैग्नेटिक फील्ड जेड में, मैग्नेटिक फील्ड तो है ही परपेंडिकुलर, ठीक है ना। तो यहां पे हमारे पास बन गया B V L sine alpha आएगा यहां पे, तो आंसर होगा B V L sine alpha, answer होगा B V L sine alpha, ये आंसर है भाई, B V L sine alpha है ये। क्लियर हुआ? ठीक है जी, B V L sine alpha है ये।
डायरेक्शन देखो, रॉड का कौन सा एंड हायर पोटेंशियल पे होगा ये भी देख लो। Which end at higher potential, V cross B करो, वी आगे बी ऊपर, ऊपर वाला एंड, जो भी ऊपर वाला एंड होगा, जरूरी नहीं है थंब जैसे जा रहा है वैसे ही बैटरी बनानी है, नहीं, ऊपर वाला एंड होगा बस रॉड का, ठीक है ना। तो रॉड जो है का ऊपर वाला एंड जो है वो इंड्यूस्ड ईएमएफ जो है वो जनरेट करेगा और इसकी वैल्यू होगी B V L sine alpha. तो आपको कुछ नहीं करना, वेक्टर लेंथ लेनी है perpendicular to velocity and magnetic field. Sir vector length क्यों बोल रहे हो आप बार बार, बता रहा हूं। ये पता चल गया कि ऊपर वाला एंड होगा, तो जो भी ऊपर वाला एंड है वो पॉजिटिव और नीचे वाला एंड नेगेटिव टर्मिनल, ठीक है जी। वो तो वैसे ही डिसाइड करना है जैसे हम करते आए। ओके, अब मान लो क्वेश्चन ये है, ये क्वेश्चन ही करवा रहा हूं बेटा मैं, इससे रिलेटेड NEET में भी एक क्वेश्चन आया हुआ वो भी करवाऊंगा मैं। ये है, ये रॉड ऐसे है, एल शेप्ड रॉड है बेटा, एल शेप्ड रॉड है, इसकी वेलोसिटी v है, एंगल अल्फा है दोनों साइड, लेंथ दोनों एल है, मैग्नेटिक फील्ड क्रॉस है, मैग्नेटिक फील्ड होनी चाहिए बेटा, पता चला क्वेश्चन में मैग्नेटिक फील्ड ही नहीं है, फिर नहीं होगा इंड्यूस्ड ईएमएफ, तो कुछ भी करते रहो है भाई, इंड्यूस्ड ईएमएफ। अब मैंने वेक्टर लेंथ क्यों बोली वो समझो बेटा, वेक्टर लेंथ का यूज यहां पे आएगा, पिछले एग्जांपल में तो नहीं आया लेकिन यहां पे आ जाएगा। आपको लेंथ कितनी लेनी है, देखो आपको मैंने ये तो बता दिया कि लेंथ वेलोसिटी के परपेंडिकुलर लेनी है, लेकिन कितनी सर, इतनी ले लें भैया, वेलोसिटी इधर है, क्या लेंथ इतनी ले लें? नहीं, लेंथ उतनी लेनी है जो वेक्टर लेंथ हो। वेक्टर लेंथ का मतलब यहां पे क्या है, यहां पे वेक्टर लेंथ का मतलब है कि इनिशियल और फाइनल के बीच की दूरी। ये देखो ऐसे जा रही है ये वेलोसिटी, इसके परपेंडिकुलर ये लेंथ है, ये है बेटा वेक्टर लेंथ, ये है वेक्टर लेंथ, ये है वेक्टर लेंथ। वेक्टर मतलब शॉर्टेस्ट लेंथ, ठीक है ना, वेक्टर यहां पे मतलब है शॉर्टेस्ट लेंथ, जो ज्यादा से शॉर्टेस्ट, कम से कम जितनी हो सकती है इनिशियल और फाइनल के बीच में। जैसे डिस्प्लेसमेंट होता है ना, आप यहां से चले यहां पहुंच गए, तो क्या ये डिस्प्लेसमेंट होगी, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, ठीक है जी, वही चीज है यहां।
मान रहे हो बात को? ये अल्फा एंगल, ये अल्फा एंगल, ये एल, तो सामने वाला होगा एल साइन अल्फा। सिमिलरली ये भी एल साइन अल्फा। तो इंड्यूस्ड EMF कितना आ गया? टू एल साइन अल्फा के इक्विवेलेंट आ गया, यानी कि B V into two L sine alpha. तो इंड्यूस्ड EMF बन गया two B V L sine alpha. Induced EMF बन गया भाई two B V L sine alpha, खत्म। ये इंड्यूस्ड EMF की वैल्यू है भाई, इंड्यूस्ड EMF की वैल्यू है two B V L sine alpha, two B V L sine alpha है। क्लियर हो रही है बात? वेलोसिटी के परपेंडिकुलर वेक्टर लेंथ, इनिशियल और फाइनल के बीच की शॉर्टेस्ट दूरी, शॉर्टेस्ट दूरी है टू एल साइन अल्फा। आधा इसकी वजह से आया, आधा इसकी वजह से आया। पॉजिटिव टर्मिनल बताना है, V cross B, V cross B ऊपर, पॉजिटिव टर्मिनल ऊपर, इन दोनों रॉड्स का पॉजिटिव टर्मिनल ऊपर होगा भाई, ऐसे दिखाना है, या तो ऐसे दिखा दो, ये जो रॉड बनी हुई है, ये जो रॉड बनी हुई है, इसकी जगह पे इंड्यूस्ड EMF ऐसे दिखा दो, BV two BVL sine alpha, या फिर ऐसे शो कर दो, आधा इस रॉड पे शो कर दो। अरे मैं खुद ही टेढ़ा हो रहा हूं, मेरे को पता नहीं चल रहा क्या दिख रहा है। ऐसे शो कर दो, ठीक है जी। ई बाई टू इसका, ई बाई टू इसका, आधा आधा, और दोनों का पॉजिटिव टर्मिनल ऊपर ही लेना है, क्योंकि पॉजिटिव टर्मिनल तो ऊपर ही जा रहा है ना, तो दोनों का पॉजिटिव टर्मिनल ऊपर ही होना चाहिए। समझ में आया? दोनों मिला के क्या बन गया? E, E by two, E by two, दोनों का पॉजिटिव टर्मिनल एक साइड है, ऐड हो जाएंगे, ई बन जाएगा। क्या क्लियर हुई बात? यस सर, बहुत बढ़िया, very good, very good, very good, clear. इसी से रिलेटेड NEET में पीवाईक्यू आया था। ये क्वेश्चन अभी जो मैं लिख रहा हूँ, ऑप्शन तो नहीं लिखूंगा मैं, ये NEET पीवाईक्यू आया था, ठीक है ना, जो कि मुझे याद है। ऐसी रॉड दी हुई थी, ठीक है ना, मैग्नेटिक फील्ड क्वेश्चन में क्रॉस दी हुई थी, रॉड की वेलोसिटी नीचे थी और रॉड का रेडियस are था, और इधर पॉइंट था पी, इधर पॉइंट था क्यू, ठीक है ना। आपसे क्या पूछा हुआ था उस क्वेश्चन में?
आपसे पूछा हुआ था इंड्यूस्ड EMF की value and which end is at higher potential. P और Q में से कौन सा एंड हायर पोटेंशियल पे है? इंड्यूस्ड EMF की वैल्यू देखो ध्यान से, अभी अभी मैंने आपको बताया कि आपको परपेंडिकुलर लेंथ लेनी है। ये रॉड है, ठीक है जी, ये रॉड है हमारे पास, आपको इसको मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर लेंथ लेनी है भाई, परपेंडिकुलर। ये देखो v वेलोसिटी है, ठीक है जी, v वेलोसिटी है तो v के परपेंडिकुलर, v के परपेंडिकुलर लेंथ कितनी है? ये 2r है, 2r है, यस, तो BV इंटू टू आर, यानी कि इंड्यूस्ड EMF की वैल्यू आ गई टू बी वी आर. अब आपको जो है ये डिसाइड करना है कि कौन सा एंड हायर पोटेंशियल पे होगा। V क्रॉस B करो, V नीचे क्रॉस अंदर, थंब देखो कहां जा रहा है, इधर, ये हायर पोटेंशियल पे होगा, कौन सा? Q। तो V क्रॉस B करेंगे, उससे पॉजिटिव टर्मिनल इधर आ रहा है भाई, और उसकी वैल्यू क्या है? टू बी वी आर. समझ में आया कि नहीं आया? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? बहुत बढ़िया। तो ये पीवाईक्यू है भैया NEET का, ये NEET का पीवाईक्यू है, बहुत आसान, ठीक है जी। अच्छा मान लो एक और सवाल आ गया, लो अब मैंने आपको लूप ही दे दी, ये लूप है जो मैग्नेटिक फील्ड में मूव कर रही है और वेलोसिटी v है, ठीक है जी, पूरी तरफ मैग्नेटिक फील्ड है, रॉड नहीं है, लूप है ये। Induced EMF in the loop, loop के अंदर इंड्यूस्ड EMF कितना होगा भाई? लूप के अंदर इंड्यूस्ड EMF कितना होगा? सिंपल सी बात, ठीक है ना, ये लेंथ दे दी L, square loop, square loop of length L लिख देता हूं मैं, ठीक, ध्यान से सुनो भाई। देखो इसका जो इंड्यूस्ड EMF होगा, एक बार सोच लो अपने दिमाग में कितना होगा, जीरो।
पहली बात तो वेक्टर लेंथ जीरो है, कोई इनिशियल कोई फाइनल पॉइंट दिख रहा है आपको? मेथड वन बता रहा हूं बेटा, मैं दो मेथड से बता दूंगा आपको। मेथड वन देखो, वेक्टर लेंथ कितनी है? जीरो, ठीक है जी, वेक्टर लेंथ कितनी है? जीरो, तो इंड्यूस्ड ईएमएफ कितना होगा? जीरो। दूसरा तरीका एरिया से देखो, देखो अभी तक के जिन सवाल थे, क्या इसमें कोई एरिया एनक्लोज हो रहा था? नहीं। क्या कोई एरिया बंद हो रहा था इसके अंदर? नहीं। जब भी लूप की बात आती है तो एरिया ध्यान में आना चाहिए। लूप है तो एरिया एनक्लोज्ड होगा, एरिया एनक्लोज्ड होगा, कुछ ना कुछ एरिया होगा। फ्लक्स क्या होगी? बी इंटू ए। अब इस लूप का एरिया फिक्स है, जब ये लूप मैग्नेटिक फील्ड के अंदर चल रही है तो क्या इसका एरिया फिक्स है? यस। क्या मैग्नेटिक फील्ड फिक्स है? यस। ये भी फिक्स है, एरिया भी इसका फिक्स है भाई, लेंथ का स्क्वायर। इसका ना तो एरिया चेंज हो रहा ना ही मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रही, हर तरफ मैग्नेटिक फील्ड है बेटा, सारी चीजें सेम है। तो फ्लक्स क्या हो गई? कांस्टेंट। तो अगर फ्लक्स कांस्टेंट हो गई, चेंज ही नहीं हो रही, तो इंड्यूस्ड ईएमएफ कितना होगा? जीरो। ये दूसरा तरीका है देखने, ये वेक्टर लेंथ वाला तरीका है, ये फ्लक्स कांस्टेंट वाला तरीका है, जो मर्जी इस्तेमाल कर लो। अगर कोई लूप है मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, ना तो लूप का मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रहा, मतलब लूप जिस मैग्नेटिक फील्ड में रखी हुई है ना तो वो चेंज हो रही, और ना ही हमारे पास एरिया चेंज हो रहा है, ना ही हमारे पास एरिया चेंज हो रहा है, तो इसका मतलब इंड्यूस्ड ईएमएफ जो है वो क्या आएगा? जीरो आएगा, क्योंकि फ्लक्स क्या है? कांस्टेंट। बहुत बढ़िया, ध्यान रहना चाहिए भाई। अगले टॉपिक पे आ जाओ। Motional EMF खत्म हो गया। Motional EMF की अलग अलग टाइप की एग्जांपल्स भी मैंने आपको करवा दी, जो NEET के अंदर पीवाईक्यू आया था वो भी मैंने आपको करवा दी, ठीक है जी। इसके एग्जांपल्स आप और प्रैक्टिस कर सकते हो, डीपीपी आपको मिलेगी, ठीक है जी। Rotational EMF, अगला जो ईएमएफ यहां पे बात हो रही है वो rotational EMF के बारे में बात हो रही है। Rotational EMF क्या होता है? रॉड के रोटेशन की वजह से मैग्नेटिक फील्ड के अंदर अब रॉड रोटेट हो रही है, सिर्फ मूव नहीं कर रही, क्या कर रही है? रोटेट कर रही है, उसकी वजह से भी ईएमएफ इंड्यूस होगा। कितना होगा आइए देखते हैं।
मान लेते हैं कि एक रॉड है हमारे पास, ठीक है। रॉड एक जो है एक कंडक्टिंग रिंग के ऊपर मूव कर रही है। पहले मैं कंडक्टिंग एक रिंग बना देता हूं और रॉड बना देता हूं, ठीक है जी। ये एक कंडक्टिंग रिंग है, कंडक्टिंग रिंग है भाई, ठीक है जी। उसके ऊपर रॉड मूव कर रही है, ये इसका सेंटर है, ठीक है जी, ये इसका सेंटर है। जब ये रॉड इस कंडक्टिंग रिंग के ऊपर मूव कर रही है भाई, जब ये रॉड इस कंडक्टिंग रिंग के ऊपर मूव कर रही है, ठीक है ना, तो इस रॉड में भी इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगा, क्योंकि कर तो मूव ही रही है ना, चाहे रोटेशन है लेकिन है तो मोशन ही। रोटेशनल भी तो एक मोशन ही तो होता है, रोटेशनल मोशन, नाम में ही मोशन, तो रोटेशन इज इटसेल्फ मोशन। तो अब ये रॉड मूव कर रही है, मान लो कि ये रॉड एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से घूम रही है, इसकी लेंथ मान लेते हैं एल, जो कि इस रिंग का रेडियस होगा। कंडक्टिंग रॉड है, कंडक्टिंग रिंग है, ठीक है ना, रिंग भी कंडक्टिंग है और रॉड भी कंडक्टिंग है, होनी भी चाहिए, होनी भी चाहिए, ठीक है ना, और कोई चॉइस भी नहीं है आपके पास, ठीक। अब ये रॉड क्या कर रही है, रोटेट कर रही है। जब ये रॉड रोटेट कर रही है तो इस रॉड के सारे पार्टिकल्स सर्कुलर मोशन कर रहे हैं भाई, इस रॉड के सारे पार्टिकल्स सर्कुलर मोशन कर रहे हैं, रॉड के सारे पार्टिकल्स सर्कुलर मोशन कर रहे हैं भाई, ठीक है जी, सारे पार्टिकल्स सर्कुलर मोशन कर रहे हैं, ये पार्टिकल भी, ये पार्टिकल भी, इससे अगला पार्टिकल भी। मैं ऐसा करता हूं, मैं आर डिस्टेंस पे एक पार्टिकल कंसीडर कर लेता हूं, आर डिस्टेंस पे डी आर थिकनेस का, आर डिस्टेंस पे डी आर लेंथ का एक पार्टिकल कंसीडर कर लेता हूं, क्योंकि यहां पे मुझे इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। सर इंटीग्रेशन क्यों करना पड़ेगा आपको बता रहा हूं मैं, ध्यान से सुनना। यहां पे क्या बन रहा है, आर डिस्टेंस पे मैं डी आर वाला पार्टिकल क्यों अज्यूम कर रहा हूं, देखो इसकी वेलोसिटी ऐसे घूम रहा है ये, अभी मैं आपको अगले में दिखा देता हूं, ये देखो ये कैसे रोटेशन हो रहा है भैया? एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन हो रहा है। तो ये रॉड का ये पार्टिकल ऐसे घूमेगा एंटी क्लॉकवाइज, तो इसकी वेलोसिटी ऐसे होगी। अगले वाले पार्टिकल की वेलोसिटी भी इसी तरफ होगी, उससे अगले वाले पार्टिकल की वेलोसिटी भी इसी तरफ होगी, ऐसे घूम रहे हैं। ये सर एरो आपने बड़े बड़े क्यों बनाए हैं? बड़े बड़े इस वजह से बनाए हैं बेटा, v is equal to R omega होता है। जैसे जैसे हम बाहर की तरफ जाते जा रहे हैं, जैसे जैसे हम बाहर की तरफ जाते जा रहे हैं, क्या r बढ़ता जा रहा है? ये देखो, क्या बाहर की तरफ जाते हुए r बढ़ रहा है? बिल्कुल बढ़ रहा है। तो इसका मतलब क्या r वेरिएबल है? बिल्कुल वेरिएबल है। तो क्या उसकी वजह से वेलोसिटी वेरिएबल होगी? बिल्कुल वेरिएबल होगी। तो देयरफॉर इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। इसीलिए मैंने यहां पे एक पार्टिकल लिया है आर डिस्टेंस पे dr थिकनेस का। इस पार्टिकल की जो वेलोसिटी होगी वो v मान लेता हूं मैं, इस पार्टिकल की वेलोसिटी मैं v मान लेता हूं भाई, ठीक है ना। और v हमारे पास कितना होगा? R ओमेगा। V हमारे पास कितना होगा? R ओमेगा, ठीक है जी। ऐसे ही सारे पार्टिकल्स जो होंगे उनके पास कोई ना कोई वेलोसिटी होगी, यहां पे कम होगी, यहां पे ज्यादा होगी, यहां पे और ज्यादा, यहां पे और ज्यादा, यहां पे और ज्यादा, यहां पे और ज्यादा। इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगा भाई, इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगा। सबसे पहले तो आप डायरेक्शन की बात करो, पहले तो मैग्नेटिक फील्ड होनी चाहिए, मैग्नेटिक फील्ड क्रॉस, डायरेक्शन का पता चलेगा वी क्रॉस बी से। वी क्रॉस बी करो, इधर थंब इधर आ रहा है, इसको नाम देता हूं ए पॉइंट, ठीक है ना, ओ ए। तो ओ पॉइंट पे पॉजिटिव टर्मिनल आएगा भैया, वी क्रॉस बी करो, थंब इधर आएगा, यानी कि इलेक्ट्रॉन होगा क्या वो मैं आपको बता देता हूं। होना क्या है, जैसे ही ये रॉड मूव करेगी सारे इलेक्ट्रॉन्स बाहर की तरफ जाने की कोशिश करेंगे, और क्योंकि कंडक्टिंग रिंग इनसे कनेक्टेड है तो ये सारे इलेक्ट्रॉन इसके बाहर फैल जाएंगे और इधर पॉजिटिव चार्ज इकट्ठा हो जाएगा रॉड के पास। रॉड के सेंटर पे कौन सा चार्ज इकट्ठा हो जाएगा? पॉजिटिव। देखो ध्यान से, वी क्रॉस बी, थंब इधर, इधर की तरफ अगर थंब है, इधर की तरफ अगर थंब है तो इधर पॉजिटिव टर्मिनल यानी कि ओ पॉइंट पे पॉजिटिव टर्मिनल, तो नेगेटिव चार्ज बाहर जाएगा इसका मतलब, और नेगेटिव चार्ज बाहर फैल जाएगा भाई जाके, क्योंकि इधर तो कुछ कनेक्टेड नहीं है लेकिन इधर रिंग कनेक्टेड है, इधर रिंग कनेक्टेड है, तो ये जो भी नेगेटिव चार्ज होगा ये रिंग पे जाके फैल जाएगा, ये जो भी नेगेटिव चार्ज होगा ये रिंग पे जाके फैल जाएगा, ठीक है जी। तो नेगेटिव चार्ज रिंग पे फैल जाएगा और पॉजिटिव चार्ज ओ की तरफ आ जाएगा, इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट हो जाएगा भैया, सही है जी। अब ये डीआर थिकनेस वाले पार्टिकल में छोटा इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगा, ये होगा बीवीडीआर, लेंथ है ना, इसकी लेंथ डीआर है, डीई क्या होगा, छोटा induced EMF BVDR, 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 और वी की वैल्यू क्या है, आर ओमेगा। वी की वैल्यू क्या है भाई, आर ओमेगा। अब पूरा इंड्यूस्ड ईएमएफ निकालना है मुझे, इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। V R omega D R, जो भी कांस्टेंट है उसको बाहर लिखो, बी ओमेगा कांस्टेंट है, इंटीग्रेशन आर डी आर बचा। अब लिखो लिमिट, रेडियस की लिमिट क्या होगी, जीरो से एल, जीरो से एल, एल, तो रेडियस की लिमिट होगी जीरो से एल, आर डी आर का इंटीग्रेशन होगा आर स्क्वायर बाय टू और लिमिट होगी जीरो से एल, तो इंड्यूस्ड ईएमएफ आ गया B omega L square by two, या फिर कहो half B omega L square. इसको बोलते कैसे हैं, half B omega L square भैया, half B omega L square. L और ई में फर्क जानते रहिएगा। Half B omega L square, half B omega L square, half B omega L square, half B omega L square. ये rotational EMF है जो रॉड के अंदर जनरेट हो रहा है, रॉड के रोटेशन की वजह से। मैग्नेटिक फील्ड के अंदर जब रॉड रोटेट हो रही है तो उसके अंदर जो ईएमएफ जनरेट हो रहा है वो half B omega L square है, half B omega L square है, ठीक है जी, half B omega L square है। ये इंड्यूस्ड ईएमएफ इसके अंदर जनरेट हो रहा है। क्लियर हो रही है बात? इंटीग्रेशन क्यों किया ये बात समझ में आ रही है? पॉजिटिव टर्मिनल नेगेटिव टर्मिनल किस तरफ होगा ये बात समझ में आ रही है? इसकी वैल्यू समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? इंड्यूस्ड ईएमएफ आ गया है। ये इंड्यूस्ड ईएमएफ किसके क्रॉस है? इसका सेंटर और पेरीफेरी, सेंटर और पेरीफेरी, सेंटर और पेरीफेरी। इसको या तो बोलो कि अक्रॉस एंड्स ऑफ रॉड, या तो आप इसको बोल दो कि रॉड्स के एंड के अक्रॉस, या फिर इसको बोलो कि between centre and periphery, centre और किनारे के बीच, सेंटर और किनारे के बीच जो पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट हुआ है वो half B omega L square है, वो half B omega L square है। ठीक है जी, यानी कि ये घूमती हुई रॉड एक तरीके से एक बैटरी की तरह बिहेव कर सकती है भैया, यानी कि ये घूमती हुई रॉड इधर प्लस इधर माइनस, यानी कि ये घूमती हुई रॉड ऐसा हो सकता है कि जैसे बैटरी घूम रही है। ये घूमती हुई रॉड जिसका पॉजिटिव टर्मिनल इधर है, ठीक है ना, ओमेगा की डायरेक्शन चेंज हो जाएगी तो ये तो चेंज भी हो जाएगा, यानी कि ये घूमती हुई रॉड एक तरीके से बैटरी की तरह बिहेव कर रही है। पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल आप वी क्रॉस बी से डिसाइड कर सकते हो भाई। Half B omega L square इसका आंसर है। क्या आंसर है? Half B omega L square, half B omega L square, half B omega L square. एक और तरीका है हमारे पास इसको करने का, एक और तरीका ऑल्टरनेट मेथड है, फिर इस पे क्वेश्चन करेंगे। ऑल्टरनेट मेथड, ऑल्टरनेट मेथड क्या है? आप ये मानो कि कुछ टाइम में रॉड ने थीटा एंगल कवर कर लिया, कुछ टाइम में रॉड ने थीटा एंगल कवर कर लिया भाई, थीटा, कुछ टाइम के अंदर रॉड ने थीटा एंगल कवर कर लिया। एल इसकी लेंथ है, थीटा इसका एंगल है, ठीक है जी। तो रॉड ने इतना एरिया कवर कर लिया, इतना एरिया कवर कर लिया भाई, कर लिया कि नहीं कर लिया? मैं इसको मैग्नेटिक फ्लक्स से सॉल्व करूंगा, ध्यान से देखते जाना बस, ठीक है, देखते जाइएगा। जो पूरे सर्कल का एरिया होता है, अगर रेडियस are है तो पूरे सर्कल का एरिया कितना होता है? पाई आर स्क्वायर। अगर टू पाई एंगल है तो, ध्यान से सुनना मेरी बात, ये पूरे सर्कल का एंगल कितना होता है? टू पाई। तो टू पाई एंगल का एरिया कितना होता है? पाई आर स्क्वायर. तो वन का कितना होगा? Pi r square by two pi, pi pi cut गई तो आर स्क्वायर बाई टू। अगर थीटा की वैल्यू वन होगी तो आर स्क्वायर बाई टू। अगर थीटा एंगल है तो ये एरिया कितना होगा, जिसे हम एरिया ऑफ सेक्टर कहते हैं।
थीटा एंगल के लिए एरिया कितना होगा? Theta r square by two. इसे एरिया ऑफ सेक्टर कहते हैं भाई। पिज्जा की एक स्लाइस समझते हो? बस ये पिज्जा की एक स्लाइस का एरिया है भाई। ये देखो थीटा एंगल है, इतने एंगल का एरिया है ये, theta r square by two, theta r square by two. जिसको याद नहीं है याद भी रखो, ये मैंने दोबारा बता दिया आपको। ये वैसे बचपन में छोटी क्लासेस में एरिया ऑफ सेक्टर पढ़ाया जाता है, theta r square by two. Two pi के लिए पाई आर स्क्वायर है, वन के लिए इतना होगा तो थीटा के लिए कितना होगा, ये पढ़ाया जाता है छोटी क्लासेस में, मैंने आपको यहां पे बता भी दिया, ठीक है जी, ओके। तो theta r square by two ये इसका एरिया है। मैग्नेटिक फील्ड ये रही बी, तो फ्लक्स कितनी होगी? बी इंटू ए, तो B into theta r square by two. यहां पे रेडियस कितना है? एल, तो यहां पे लिखेंगे B into theta L square by two. ये फ्लक्स है बेटा, थीटा वेरिएबल है, थीटा वेरिएबल है, थीटा चेंज हो रहा है क्योंकि रॉड घूम रही है, ठीक है जी। तो ये फ्लक्स भी वेरिएबल होगी, और अगर फ्लक्स वेरिएबल है तो इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगा, d phi by d t d t d t d t. तो जो चीजें कांस्टेंट है उनको बाहर रखो, B L square by two ये तो बाहर है, सिर्फ कौन सा वेरिएबल है? थीटा, तो d theta by d t हो जाएगा। D theta by d t क्या होगा? ओमेगा। ये क्या बनेगा? ओमेगा। तो B L square by two into omega, ये तो वही बन गया half B omega L square, half B omega L square, ये तो वही बन गया। समझ में आ रही है बात? Half B omega L square बन गया भैया, ये half B omega L square बन गया ये। यस यस यस, बन गया सर, बन गया बन गया बन गया बन गया। क्लियर हो रही है बात? Half B omega L square. This is the induced EMF on a rotating rod, in a rotating rod. जो रॉड रोटेट हो रही है उस रॉड के अंदर इंड्यूस्ड ईएमएफ इतना जनरेट हो रहा है। जो रॉड रोटेट हो रही है उसके अंदर इंड्यूस्ड ईएमएफ इतना जनरेट हो रहा है। मैंने आपको दोनों तरीकों से करवा दिया, फ्लक्स से भी और इंटीग्रेशन से भी। ये इंटीग्रेशन यूज हुआ इसमें, इसमें क्या यूज हुआ? फ्लक्स यूज हुई, डिफरेंशिएशन यूज हुआ। D theta by D T क्या होता है? ओमेगा। एंगल के चेंज होने का रेट ओमेगा होता है, ठीक है ना? एंगल के चेंज होने का रेट, एंगुलर स्पीड ओमेगा, खत्म।
एनसीईआरटी की एग्जांपल के सिमिलर है, बस वैल्यूज चेंज है। एनसीईआरटी की एग्जांपल के सिमिलर है, बस वैल्यूज चेंज है। देख लो सवाल। Wheel of 10 spokes is rotating in a cross magnetic field of 0.4 Gauss with 120 revolutions per minute. The radius of the wheel is 0.5 meter. Find the EMF induced between center and the rim of the wheel. Find the EMF induced between the center and the rim of the wheel. ध्यान से सुनो भाई, क्या कह रखे हैं कि एक व्हील है जिसमें 10 स्पोक्स है। 10 स्पोक्स, स्पोक्स का मतलब होता है जैसे साइकिल के व्हील होते हैं उसमें जो तारें बनी होती हैं ना, तो 10 स्पोक्स हैं कह रहे हैं, 4 5 6 7 8 9 10, 10 स्पोक्स, ठीक है जी। वो रोटेट कर रही है क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर जिसकी वैल्यू है 0.4 गॉस। गॉस होता है बेटा 10 की पावर माइनस फोर टेस्ला, एक गॉस के अंदर इतने टेस्ला होते हैं, ठीक, ध्यान रखना। और रेवोल्यूशन है उसके 120 रेवोल्यूशंस पर मिनट, एक मिनट के अंदर उसके 120 रेवोल्यूशंस हैं, यानी कि 60 सेकंड के अंदर 120 रेवोल्यूशंस हैं। एक सेकंड में कितने होंगे? 120 बाय 60, दो रेवोल्यूशन। तो उसकी जो फ्रीक्वेंसी है, इसको फ्रीक्वेंसी कहते हैं बेटा, 2 रेवोल्यूशंस पर सेकंड या 2 हर्ट्ज बोल देते हैं इसे। एक सेकंड में कोई चीज कितना चक्कर काटती है एक सेकंड में, उसको फ्रीक्वेंसी हर्ट्ज में बोला जाता है। एक मिनट में 120 थे, एक सेकंड में 2, तो 2 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी है। फ्रीक्वेंसी से ओमेगा कैसे निकाला जाए? फ्रीक्वेंसी होती है 2, ओमेगा होता है 2 पाई एफ, तो 2 पाई इंटू 2, तो ये हो गया 4 पाई रेडियन पर सेकंड। क्योंकि ओमेगा निकालना जरूरी था ना, half B omega L square लगाना बेटा। रेडियस ऑफ व्हील यानी कि इसकी लेंथ, रेडियस ऑफ व्हील यानी कि इसकी लेंथ, क्या जी, लेंथ कितनी है? 0.5 मीटर, ठीक जी। Half B omega L square लगाएंगे, ओमेगा आ गया, बी पता है, एल लगा दो, इंड्यूस्ड ईएमएफ आएगा हाफ बी 0.4 इंटू टेन की power minus four into four pi into zero point five का स्क्वायर।
ठीक है जी। वैसे तो ये 0.5 और 0.5 वन बाई टू होता है, ये वन बाई टू है, ठीक है ना। सीधा सीधा मैं इसको हाफ लिख देता हूँ दो बार। पता मैंने हाफ क्यों लिखा? ताकि मैं इसको चार से काट सकूं। चालाक हूं यार मैं, चालाक। ठीक है जी। ये 0.4 को 4 इंटू टेन की पावर माइनस पांच लिख दो, पॉइंट हटा दो, और ये पाई है और बाय टू है, तो ये बन गया टू पाई इंटू दस की पावर माइनस पांच वोल्ट। इतना इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगा। Half B omega L square. बहुत सारे बच्चे यहां पे सोच रहे होंगे सर दस स्पोक्स क्यों दिए, सर दस, दस रॉड हो गई, अगर दस स्पोक्स हैं तो दस रॉड हो गई, आप दस से मल्टीप्लाई कर दो। दस से मल्टीप्लाई नहीं करना, डोंट मल्टीप्लाई बाय टेन। क्यों नहीं करना बता रहा हूं। जब ये दस की दस स्पोक्स या दस की दस रॉड्स इसमें रोटेट हो रही हैं तो ये दस की दस रॉड जो है बैटरी की तरह बिहेव करेंगी। पॉजिटिव टर्मिनल इनका एक ही साइड होगा, जिस भी साइड होगा, जो भी साइड होगी एक ही साइड होगी, ठीक है ना। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस, ठीक है ना। ये दस रॉड्स हो गई यहां पे, ठीक। हर एक का इंड्यूस्ड ईएमएफ ई है, एक आधी कम बन गई हो तो माफ कर देना भाई। बात यह है कि इनको ऐड क्यों नहीं करना सर, क्यों नहीं करना, दस की दस ईएमएफ जनरेट करनी है। बात यह है, बात यह है कि ये सारी बैटरीज पैरेलल में है। देखो एक पॉइंट तो इनका यहां पे है और ये ए पॉइंट है मान लो, ये सारे पॉइंट्स सेम पोटेंशियल पे होंगे बेटा। आपको मैंने करंट इलेक्ट्रिसिटी में बताया भी था, मैं अभी आपको दोबारा बता रहा हूं जिन लोगों को नहीं पता। मैंने आपको यह बताया था कि अगर बीच में रेजिस्टेंस वगैरह कुछ नहीं आ रहा, जैसे ये एग्जांपल करवाई थी एक, जिनको नहीं पता या उसमें नहीं आए थे तो ये सुनो। मैंने आपको ये बोला था कि एक पूरा सिस्टम है जिसमें रेजिस्टर्स लगे हुए हैं।
ये पॉइंट और ये पॉइंट सेम पोटेंशियल पे होंगे बेटा, सेम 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 पोटेंशियल सारे पॉइंट्स। क्यों? क्योंकि बीच में जब हम एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे जा रहे हैं तो आप देखो बीच में कुछ आ रहा है क्या? देखो इस पॉइंट से इस पॉइंट पे आप जा रहे हो, कोई रेजिस्टर आ रहा है? नहीं। इस पॉइंट से इस पॉइंट के बीच में जा रहे हो, कुछ आ रहा है रेजिस्टर? नहीं। यहां आ रहे हैं, कुछ जा, कुछ आ रहा है बीच में? कोई भी रेजिस्टर, कोई भी बैटरी बीच में नहीं आ रही, ऐसे जाने पे नहीं आ रही ना। V is equal to I R होता है, तो अगर यहां से यहां जाने में कोई बैटरी वगैरह नहीं आ रही तो पोटेंशियल डिफरेंस जीरो हो गया। ये पोटेंशियल डिफरेंस है बेटा, डिफरेंस जीरो होने का मतलब पोटेंशियल सेम है, डिफरेंस जीरो होने का मतलब पोटेंशियल क्या है? सेम है भाई। यहां से यहां जाते हुए कोई पोटेंशियल डिफरेंस नहीं है, यहां पे भी नहीं है, यहां पे भी नहीं है, यहां पे भी नहीं है। तो पोटेंशियल, क्योंकि रेजिस्टेंस ही नहीं है कोई, ना ही कोई बैटरी है, ठीक है ना, तो पोटेंशियल डिफरेंस जीरो तो पोटेंशियल सेम। यही चीज यहां पे हो रही है। इसमें पूरे चक्कर में घूमो, देखो अंदर तो बैटरीज हैं, अंदर की बात नहीं कर रहा, इसमें पूरे चक्कर में घूम के देखो, क्या कोई बैटरी दिखाई दे रही है आपको? नहीं। क्या कोई रजिस्टर दिखाई दे रहा है आपको? नहीं। क्या ये सारे पॉइंट सेम पोटेंशियल पे हैं? Yes sir. तो जब सारी बैटरीज पैरेलल में लगी होती हैं ना, याद करो, मान लो पैरेलल में ई ई ई बैटरी वोल्टेज लगी है, ई ई ई ई, इसका इक्विवेलेंट भी ई ही होगा। पैरेलल में वोल्टेज ऐड नहीं होती, बता चुका हूं करंट इलेक्ट्रिसिटी में भी, यहां पे दोबारा बता रहा हूं जो लोग नहीं आए थे या भूल गए होंगे, पैरेलल में वोल्टेज ऐड नहीं होती, पैरेलल में वोल्टेज सेम होती है, पैरेलल में वोल्टेज सेम होती है भाई। ई ई ई ई ई ई ई अगर है तो नेट भी ई ही होगा इसका, ई इक्विवेलेंट भी ई ही बन के आएगा। तो यहां पे भी नेट इंड्यूस्ड ईएमएफ जो है वो सारी बैटरीज का ई ही बन के आएगा। दस से मल्टीप्लाई नहीं करना किसी भी हालात, आपको दस से मल्टीप्लाई नहीं करना है। पैरेलल में वोल्टेज ऐड नहीं होती, पैरेलल में वोल्टेज सेम होती है, सेम होती है, ठीक है जी। अगर रॉड कंडक्टिंग नहीं है, बस लास्ट टॉपिक है ये, अगर रॉड कंडक्टिंग नहीं है कंप्लीटली, पूरी तरीके से कंडक्टिंग नहीं है, जैसे ये देखो, मान लो ये ओ पॉइंट है, ये ए पॉइंट है, ये आधा हिस्सा रॉड का नॉन कंडक्टिंग है यहां तक का, और ये लेंथ L1 है और इतनी लेंथ L2 है और ये वाला हिस्सा कंडक्टिंग है, सिर्फ इतना हिस्सा कंडक्टिंग है और क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड, और रॉड घूम रही है ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी, सिर्फ इतना हिस्सा कंडक्टिंग है L1 से लेके L2 तक। देखो L1 से लेके L2 तक डिस्टेंस हमेशा O से मेजर करने हैं। इस केस में जो इंड्यूस्ड EMF आएगा, देखो वहां पे जो इंड्यूस्ड EMF आता था ना वो half B omega L square आता था, याद है? जब पूरी रॉड कंडक्टिंग है तब। उसको ऐसे लिख सकते हो क्या आप, मेरे को बताना जरा। देखो लिमिट लगाई थी वहां पे, याद करो, जीरो से L, तो L square minus zero square हुआ था कि नहीं हुआ था? वो तो जीरो स्क्वायर था, हमने निग्लेक्ट कर दिया, जीरो से L लगाई थी। लेकिन अब यहां पे जो लिमिट लगेगी ना, यहां पे जो लिमिट लगेगी उस इंटीग्रेशन को याद करवा रहा हूं मैं, आर डी आर लिमिट लगेगी L1 से L2, जीरो से L नहीं, L1 से L2। तो यहां पे जो इंड्यूस्ड EMF होगा वो बनेगा half B omega L2 square minus L1 square. L1 से L2 जितना पोर्शन कंडक्टिंग है बस वहां तक का, बस वहां तक का, बस ये ध्यान रखना डिस्टेंस वहां से लेने हैं जहां से रॉड घूम रही है, ठीक है ना। Distance measured from O, distances जो हैं वो O से मेजर करने हैं जहां से रॉड घूम रही है, इस बात का ख्याल रखना। बस L1 से L2, L1 से L2, L1 से L2। Rotational और Motional EMF खत्म हो गया जो हमने आज की क्लास में डिस्कस किया। तो आज की क्लास में हमने Motional और Rotational EMF को कंप्लीट कर लिया है भाई। इसके आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हो बड़ी आसानी से। मैंने आपको ऑल्टरनेटिव मेथड भी बताया दोनों का, सिमिलर सिंपल मेथड भी बताया, सर्किट में लगा के भी बताया, पावर भी निकाली, वर्क भी निकाला, फोर्स भी निकाला, और क्या चाहते हो, और इंड्यूस्ड EMF तो निकाला ही, करंट भी निकाला, Motional में भी निकाला, ठीक है ना, और Rotational EMF का इंड्यूस्ड EMF भी निकाला। Homework, ये सवाल था, magnetic flux linked with a coil is given by the equation 5t square plus 3t plus 16. The magnitude of induced EMF in the coil at t is equals to 4 second. Magnetic flux coil की दे रखी है, आपको इंड्यूस्ड EMF बताना है 4 सेकंड पे, d phi by dt।
Five t square, t square का टू टी हो जाएगा, थ्री टी, थ्री टी का क्या हो जाएगा थ्री प्लस सोलह का जीरो, ठीक है जी। अरे यार एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू एक्स, टू की power minus one, two x होता है कि नहीं होता? एक्स की पावर एन का डिफरेंशिएशन क्या होता है, n x raise to power n minus one, power आगे आ जाती है और वहां पे पावर एक कम हो जाती है, दो पावर आगे आ गई और पावर एक कम हो गई तो टू एक्स हो गया। सिमिलरली यहाँ पे टी स्क्वायर का टू टी हो गया, थ्री टी का, टी का तो टी के रिस्पेक्ट में वन ही होगा, ठीक है जी। पूरा लिख देता हूं मैं, थ्री टी का थ्री इंटू वन और सोलह कॉन्स्टेंट है ये जीरो, ठीक है जी। तो इंड्यूस्ड ईएमएफ हो गया ten t plus three, t is equals to four second है। अब पुट करो, टाइम बाद में पुट करना है बेटा। फोर्टी थ्री आंसर है, फोर्टी थ्री आंसर है भाई। Magnitude of induced EMF is forty three volts, forty three volts. आगे आइए, A conducting circular loop is placed in a uniform magnetic field of 0.04 Tesla with its plane perpendicular to the magnetic field. एक लूप है, ठीक है जी, जिसकी मैग्नेटिक फील्ड 0.04 टेस्ला है, जो 0.04 टेस्ला की मैग्नेटिक फील्ड में रखी हुई है, इसकी नहीं है, ये इसमें रखी हुई है। और मैं मान लेता हूं परपेंडिकुलर है इस रॉड के, तो मैं क्रॉस मान लेता हूं, ठीक है जी। पिछले लेक्चर में इस तरीके का सवाल किया था, जिन लोगों ने नहीं देखा वो लेक्चर कोई दिक्कत नहीं है, मैं यहां पे दोबारा करवाऊंगा। इस तरीके का किया था, वैल्यूज चेंज, नीट में ये दो बार आ चुका है, टू टाइम्स इन नीट। 2010 वाला सवाल मैंने आपको पिछले लेक्चर में करवाया था, अब ये 2009 वाला सवाल है। Plane perpendicular to the magnetic field rotate हो रही है, ठीक है जी, और सॉरी रोटेट नहीं, रखी हुई है। The radius of the loop starts shrinking at two millimetre per second. इसका radius d R by d t, radius के श्रिंक होने का रेट लिख रहा हूं बेटा मैं, रेडियस के श्रिंक होने का रेट लिख रहा हूं मैं, माइनस टू इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि कम हो रहा है, श्रिंक हो रहा है, रेडियस कम हो रहा है, d R by d t minus में, ठीक है जी। तो सिर्फ मैग्नीट्यूड लिखना है तो आप माइनस हटा सकते हो, मिलीमीटर को मीटर पर सेकंड में चेंज करना है तो टेन की पावर माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो EMF induced in the row loop at radius is two centimetre, जब उसका रेडियस दो सेंटीमीटर है तो उसमें इंड्यूस्ड ईएमएफ कितना होगा ये पूछा गया है।
बेटा फ्लक्स होती है B into A, D phi by D T होता है इंड्यूस्ड ईएमएफ, फ्लक्स होती है B इंटू ए, ठीक है जी। तो B तो कांस्टेंट है, तो D A by D T बचता है, ठीक है जी। अब यहां पे ना D A by D T तो कैसे निकालें सर, हमें D R by D T given है, हमें क्या गिवन है, D R by D T given है। मैं बता रहा हूं, हमें D A by D T को ऐसा करना चाहिए, D A by D T is equals to D A by D R, ऊपर नीचे डी आर से मल्टीप्लाई कर दो। ये चेन रूल कहते हैं इसे, डिफरेंशिएशन का चेन रूल कहते हैं। D A by D R into D R by D T, ऊपर नीचे डी आर से मल्टीप्लाई कर दो भाई, D A by D R into D R by D T, D A by D R into D R by D T, D A by D R into D R by D T, ऊपर नीचे डी आर डी आर लगा दिया, कोई फर्क पड़ा नहीं। अब लूप का एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर। डिफरेंशिएट करो भाई, D A by D R निकालो, पाई आर स्क्वायर का क्या होगा, टू are. इसको डिफरेंशिएट कर रहा हूं आर के रिस्पेक्ट में, पाई आर स्क्वायर का क्या होगा, two R into D R by D T. बस ये D A by D T की वैल्यू है, इसमें रख दो। तो बी इंटू ये two pi R into D R by D T. बस अब इसमें वैल्यूज रखनी है और कुछ नहीं करना, देख लो ध्यान से, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड कितनी है, zero point zero four, two pi. Induced EMF क्यों प्रोड्यूस हो रहा है, क्योंकि फ्लक्स चेंज हो रही है, इसका एरिया श्रिंक हो रहा है बेटा, ये श्रिंक हो रही है चारों तरफ से, क्या हो रही है, श्रिंक हो रही है, श्रिंक हो रही है तो एरिया चेंज हो रहा है, एरिया चेंज हो रहा है तो फ्लक्स चेंज हो रही है, ठीक है ना। तभी बी को तो बाहर निकाल लिया, बी तो चेंज हो नहीं रहा, एरिया चेंज हो रहा है। टू पाई आर, आर कितना है, टू इंटू टेन की पावर माइनस टू, और D R by D T two into ten की पावर माइनस थ्री, ठीक है, टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री ये बन रहा है हमारे पास। ध्यान से देखो बेटा, ये जीरो पॉइंट जीरो फोर है, इसको चार इंटू दो टेन की पावर माइनस टू लिख लो, into two pi into two into ten की power minus two into two into ten की पावर माइनस थ्री। मेरे को देखो चार और दो कितनी बार आया है, यहां पे देखो ध्यान से, चार दो दो दो, तीन बार दो आया है, ठीक है जी, चार दो दो दो, तो बत्तीस हो गया ये, बत्तीस पाई। टेन की पावर कितनी है, टेन की पावर है minus seven, minus two minus two minus three, तो बत्तीस पाई इंटू दस की पावर माइनस सात। अब इधर देखो, बत्तीस पाई इंटू टेन की पावर माइनस सात को ऐसे लिख सकते हो, बताओ जरा, ये टेन की पावर माइनस वन है।
तो इसको लिख लो 3.2 पाई इंटू दस की power minus six volt. Minus six में पता मैंने क्यों कन्वर्ट किया, ताकि इसको माइक्रो वोल्ट लिख सकूं, क्योंकि आंसर माइक्रो वोल्ट में है, क्योंकि आंसर जो है वो माइक्रो वोल्ट में है भाई, माइक्रो वोल्ट में। क्या ये बात समझ में आ रही है? क्या ये बात समझ में आ रही है? क्या पूरी समझ में आ रही है भाई? बढ़िया, शुक्रिया, शुभरात्रि, शबा खैर, टेक केयर, गुड नाइट। और अगर जिंदा रहे तो अगले लेक्चर में फिर मिलेंगे। धन्यवाद।